Hello friends, welcome to the concept YouTube channel. मेरा नाम है Vishal Chauhan और UPSC CSE के लिए प्रीलिम्स के लिए हमने जो Medieval Indian History की सीरीज शुरू करी है उसमें आज हम पढ़ने जा रहे हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, Sher Shah Suri के बारे में, यानी कि अफगान रूलर्स के बारे में आज हमें फिर से पढ़ना है और अफगान्स में हमें सूर डायनेस्टी के बारे में पढ़ना है, जिसमें हम Sher Shah Suri से शुरुआत करेंगे और बाकी जो सूर शासक हैं उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। मेनली हम Sher Shah Suri की पॉलिटिकल हिस्ट्री के बारे में, किस तरह शक्ति में आए, क्या-क्या मिलिट्री कैंपेन्स रहे, और फिर इसके बाद Sher Shah Suri द्वारा किए गए एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स, रेवेन्यू डिपार्टमेंट में क्या-क्या बदलाव किए, ठीक है, और इनसे जुड़ी हुई टर्मिनोलॉजीज, प्रोसेसेस, समझ जाएंगे, समझ रहे हैं आप, political history, administrative history, economic history, इन सारे एस्पेक्ट्स को हम कवर तो करेंगे, ठीक है। लेकिन आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा कि अगर उन्होंने अभी तक प्रीवियस सेशंस नहीं देखे हैं तो द कॉन्सेप्ट है चैनल का नाम, पिछले सेशन ज़रूर देखिएगा। एंशिएंट और मेडिवल की सीरीज शुरू है, राइट। और अगर आप बहुत बाद में मेरी इन वीडियोस को देख रहे हैं तो मॉडर्न और कल्चर की सीरीज भी आपको कुछ समय बाद मिल जाएंगी, राइट, जिसमें और पहले प्री ओरिएंटेड रहेगा और फिर धीरे धीरे मैं आपको आपके लिए मेंस के लिए टॉपिक्स जो है वो लेकर आ-, लेकर आऊँगा इसी सेम चैनल पर, राइट। तो जुड़े रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें मेरी इन वीडियोस को, थॉरली देखिए, जो भी सवाल मैं पूछता हूँ वीडियोस में उनके जवाब मुझे कमेंट में दीजिए और अपना फीडबैक ज़रूर प्रोवाइड कीजिए कि आपको सेशन अच्छा लगता है, बुरा लगता है या जैसा भी फील करते हैं आप, राइट। और अगर आप इन सभी सेशंस के पीडीएफ चाहते हैं तो आपको पीडीएफ मिलेंगे मेरे Telegram channel Chauhan underscore sir underscore history पर, राइट, जिसमें आपको पीडीएफ के बावजूद पीडीएफ तो मिलेंगे ही, लेकिन उसके अलावा जो स्पेशल क्लासेस मैं लेता हूँ उनके लिंक मिल जाएंगे ताकि आप कोई भी लाइव क्लास मिस ना करें, जिसमें हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। अभी हमारी 2020 से सीरीज चल रही है, 2003 तक के पेपर हम कवर कर चुके हैं। आज हम 2002 और 2001 का पेपर भी शाम को इवनिंग में कवर करने वाले हैं, ऑलराइट। उसके अलावा आप मुझे डीएम कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर, इसी सेम हैंडल से मैं आपको इंस्टाग्राम पर मिल जाऊंगा। अपना जो भी डाउट है आप मुझे डीएम कर सकते हैं और जो भी बुक आप चाहते हैं मुझे मैसेज डाल दीजिएगा, अगर मेरी कैपेसिटी में होगा तो मैं उसका पीडीएफ जो है वो Telegram Channel पर प्रोवाइड ज़रूर करूंगा, ठीक है। उसके अलावा Unacademy आपके लिए लेकर आया है एक बहुत बेहतरीन ऑफर। अगर आप घर बैठे तैयार करना चाहते हैं UPSC CSE के लिए तो एक मेगा Subscription ऑफर आपके लिए अवेलेबल है। अगर आप 28 अप्रैल से पहले पहले सब्सक्राइब कर लेते हैं, ठीक है, Unacademy का एक ईयर का Subscription प्लान, तो सबसे पहली बात तो आपको अट-, एक ईयर पर एडिशनल 2-3 महीने यानी कि 31 जुलाई तक आपकी Subscription वैलिड रहेगी। उसके अलावा आपको प्रिंटेड नोट्स मिलेंगे वर्थ ऑफ रुपीज़ 10,000। ये प्रिंटेड नोट्स जो है वो 20 बुक्स का सेट है जिसमें 100% सिलेबस कंप्लीट हो रहा है। बहुत ज़्यादा स्ट्रक्चराइज्ड ये कोर्स आपको मिलेगा, राइट। और UPSC के बेस्ट एक्सपर्ट्स ने बहुत कई सालों का एक्सपीरियंस आ गया है Unacademy को, ठीक है, मटेरियल सेट करने का, तो बहुत बेहतरीन मटेरियल सेट किया है, ठीक है। उसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस तो इंक्लूडेड हैं ही। ये ऑफर जो है वो 28 अप्रैल तक वैलिड है। उसके अलावा अगर आप एक साथ पेमेंट नहीं कर सकते हैं।
तो Unacademy आपके लिए लेकर आया है लोन फॉर UPSC, जिसमें zero rupees processing fees, zero percent interest rate, दो घंटे के अंदर अप्रूवल। ये जो लिंक है ये आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, इस लिंक पर जाइएगा, फर्दर आपको टोटल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो कोड यूज़ कीजिएगा Chauhan underscore sir underscore history, ताकि आपको मिले टेन परसेंट का डिस्काउंट और मुझे मिले आपका सपोर्ट। ऑलराइट, उसके अलावा Unacademy लेकर आया आपके लिए test series, right, pathfinder, world affairs, rise जो है वो टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, फ्री टेस्ट सीरीज है। एनरोल करने के लिए, इनको अवेल करने के लिए कोड यूज़ करें Chauhan underscore sir underscore history और मॉक्स लगाना शुरू कीजिए। उसके अलावा दो ईयर के बैचेज, एक ईयर के बैचेज, एनसीईआरटी बैचेज जो हैं वो शुरू हो चुके हैं Unacademy के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म्स पर। Make sure you check the Unacademy's learning application. उसके अलावा स्कॉलरशिप टेस्ट जो है वो Unacademy Combat, enroll करने के लिए कोड यूज़ करें Chauhan underscore sir underscore history and it is also available in Hindi, Hindi में भी उपलब्ध रहेगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। तो अगर आपने अभी तक मेडिवल की सीरीज मेरे साथ फॉलो कर ली है, यानी कि हमने मेडिवल में अर्ली Medieval History पढ़ी, जिसमें ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल से लेकर दक्षिण साउथ इंडिया में चोल शक्ति का डेवलपमेंट से लेकर, राइट, हमने दिल्ली सल्तनत तक जो है वो कवर किया, दिल्ली सुल्तानों को देखा, और अब हम मुगल्स को समझ रहे हैं। मुगल्स में भी हमने बाबर और हुमायूं को समझा, और आज हम Sher Shah Suri को पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, तो आप लोग जानते हैं एंशिएंट और मेडिवल को पढ़ने की हमारी स्ट्रेटजी क्या है, मेडि ठीक है, वो है प्रोसेस ऑफ चेंज को समझना होता है हमें। प्रोसेस ऑफ चेंज क्या होता है, यानी कि हिस्ट्री के, हिस्ट्री एज ए डिसिप्लिन के जो अंदर अन्य पार्ट्स हैं, ठीक है, जो सब डिसिप्लिन्स हैं, यानी कि political history, administrative history, economic history, religious history, cultural history, social history. और ये मैं हवा में बात नहीं कर रहा हूँ, हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखे हैं UPSC के, राइट, अगर आप रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं जानते हैं, और वहां पर UPSC पूछ बोल कर लेता है सवाल कि with reference to India's administrative history या with reference to this certain age या सर्टेन डायनेस्टी की रिलीजियस हिस्ट्री, UPSC पूछता है। ये एनसीईआरटी में रोमिला थापर जी की क्लास सिक्स के एनसीईआरटी में प्रीफेस पढ़ेंगे आप तो वहां पर मेंशन्ड है कि हिस्ट्री को पढ़ने का तरीका क्या है, वहां से उठाया मैंने ये प्रोसेस ऑफ चेंज। तो कोई नायाब आइडिया नहीं है ये, ये अंडरस्टूड है, मतलब समझ रहे हैं, ऑब्वियस चीज़ें हैं, तो ऑब्वियस चीज़ें हम बिल्कुल कंसीडर करते हुए चलेंगे। So process of change, medieval को पढ़ने का तरीका, और ये हमारी सीरीज जो है वो प्री ओरिएंटेड है, तो हमें टाइप ऑफ क्वेश्चंस पर ध्यान देना होता है, तो हमें पता है सोर्सेज ऑफ हिस्ट्री के क्वेश्चन, ठीक है, उसके अलावा टर्मिनोलॉजी के क्वेश्चन, उसके अलावा क्रोनोलॉजी के क्वेश्चन, उसके अलावा साइट्स के क्वेश्चन, राइट, इवेंट्स से रिलेटेड क्वेश्चन, तो इवेंट्स वगैरह ये सब तो प्रोसेस ऑफ चेंज में आ जाता है, है ना।
पॉलिटिकल इवेंट्स जो होते हैं, और जो एडमिनिस्ट्रेशन, इकोनॉमी में, टर्मिनोलॉजी में ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। सोर्सेज ऑफ हिस्ट्री हमारे पास archaeological literary sources, literary sources medieval history के क्या होते हैं, हमारे कोर्ट पोइट्स ने जो लिखा होता है, ट्रैवलर्स ने जो लिखा होता है। आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज में हमारे पास क्या होता है, जो हमें आर्किटेक्चर मिलता है, उसके अलावा जो हमें इंस्क्रिप्शंस मिलते हैं, या उसके अलावा जो हमें केव पेंटिंग्स, ये सारी चीज़ें मिलती हैं, कॉइन्स जो मिलते हैं, right, these serve as sources of history. तो हमारे पास सोर्सेज ऑफ हिस्ट्री के सवाल बनते हैं, टर्मिनोलॉजी के क्वेश्चन बनते हैं, प्रोसेस ऑफ चेंज के क्वेश्चन बनते हैं, क्रोनोलॉजी के, ठीक है, साइट्स के और अन्य मिसलेनियस क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है, जो कि हम कहाँ से कवर कर रहे हैं, process sorry previous year question की सीरीज जो हमारी स्पेशल क्लासेस में चलती है, जिसके लिंक आपको कहाँ मिलेंगे, Telegram Channel पर। समझ रहे हैं आप ये पूरी कहानी? सो, ये तो सबसे पहली चीज़ हमने समझी कि हमने हमें हम Medieval Indian History को कैसे डील कर रहे हैं। अब आते हैं टॉपिक पर, राइट। सो अफगान्स का बैकग्राउंड बनाते हैं थोड़ा सा। तो Sher Shah Suri शक्ति में कैसे आया, जब उसने हुमायूं को रिप्लेस किया। हुमायूं को वो आसानी से रिप्लेस क्यों कर सका? क्योंकि हुमायूं ने कंसोलिडेट नहीं किया था। बाबर जीतता चला गया और बाबर के जाने के बाद हुमायूं ने थोड़ा सा एक्सपेंड किया, लेकिन हुमायूं कंसोलिडेशन में ज़्यादा ध्यान नहीं दे सका। और Sher Shah Suri ने, देखिए हुमायूं बैठा है दिल्ली दोआब के एरिया में, क्या क्या कंसोलिडेट करने की ज़रूरत है, गुजरात, बंगाल, मालवा और काबुल कंधार, या पंजाब कह लीजिए, या पंजाब के पार का एरिया, इन सारे एरियाज को कंसोलिडेट करने की ज़रूरत थी, लेकिन हुमायूं ऐसा नहीं कर पा रहा था। खासतौर पे बंगाल, बंगाल से जो है वो अफगान्स की शुरुआत हुई, ठीक है। गुजरात में बहादुर शाह से जो है वो आ, मतलब बहादुर शाह से रीजन उसने जीत लिया था, लेकिन अपने भाई को बिठाया, निकम्मे भाई अस्कारी को, और अस्कारी जो है वो फिर हार गया बहादुर शाह से। तो गुजरात भी कंसोलिडेटेड नहीं रहा, बंगाल भी कंसोलिडेटेड नहीं रहा, राइट। मालवा में भी राजपूत राजा जो है वो धीरे धीरे रिबेल कर रहे थे। उसके अलावा कंधार वाले रीजन से भी जो है वो प्रॉब्लम्स मिल रही थी। क्यों? क्योंकि इसके पार जो पर्शियन रूल था वो भी प्रेशर डाल रहा था, क्योंकि वहाँ पर भी हुमायूं के कज़न सोच रहे थे कि हम दिल्ली पर आक्रमण कर दें। तो हुमायूं का जो छोटा सा शासन रहा 1530 से 1540 तक के बीच का, उसमें हुमायूं उलझा रहा और रिबेलियंस होते रहे। और ख़ास तौर पे दो बड़े थ्रेट्स थे, गुजरात और बंगाल, जिसमें से बंगाल ने जो है वो हुमायूं को खदेड़ बाहर निकाला। तो हम जानते हैं किस तरह हुमायूं लड़ने गया एक बार चौसा में और एक बार कन्नौज में, और दोनों ही बैटल्स में वो शेरशाह से जीत ना सका और अल्टीमेटली शेरशाह ने दिल्ली आगरा से हुमायूं को भगाया। हुमायूं पहले गया लाहौर, फिर लाहौर से सिंध, और फिर सिंध से वो बाहर निकल गया, सीधा पर्शिया पहुंच गया। लेकिन फिर हुमायूं जब वापस आया तो शेरशाह का एडमिनिस्ट्रेशन कमज़ोर हो चुका था। तो ये 1540 से लेकर 1540 से लेकर 1555 के बीच में Sher Shah Suri ने किस तरह एडमिनिस्ट्रेशन सेट किया वो हमें समझना है, ठीक है। आज की कहानी वहां से है। तो हमने अभी तक क्या कहानी समझ ली है कि बंगाल से Sher Shah Suri ने हुमायूं को, मतलब बंगाल से Sher Shah Suri निकलता है और हुमायूं को खदेड़ बाहर निकालता है दिल्ली दोआब के एरिया से, यानी दिल्ली आगरा से।
आज हम सबसे पहले ये एस्टेब्लिश करेंगे कि ये अफगान्स हैं कौन, ठीक है। सूर कौन है? ये अफगान है, ठीक है। सूर या जूर कह ले कह लीजिए, या सूरी या जूरी शब्द जो है वो क्या है? पश्तूनी या पख्तूनी क्या है? ये एक ये एक ट्राइब है, राइट, अफगानियों की, जो कि घोरियों के साथ आए थे, ठीक है, घोरियों के समय से आए थे और ये बंगाल वाले रीजन में एक्टिव थे, ठीक है। और हम यहाँ पर आज ये भी समझेंगे, क्योंकि कॉन्सेप्ट भी हमें डेवलप करना है और हमारे ऑप्शनल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे बच्चे हिस्ट्री ऑप्शनल के लिए भी जो है वो पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये जो सेशंस है मैं हिस्ट्री ऑप्शनल के लिए आपको जो है वो हल्की हल्की बिल्कुल बिल्कुल हल्की हल्की हिंट्स दे रहा हूँ, बीज बो रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। और अगर आप हिस्ट्री ऑप्शनल में हैं और मैंने आपको बताया है जुलाई से मैं हिस्ट्री ऑप्शनल की सीरीज शुरू करूँगा और बिल्कुल डेप्थ में ले जाऊँगा, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा मेंटली प्रिपेयर करना चाह रहा हूँ। इन सभी सेशंस में मैं हिस्ट्री ऑप्शनल के टॉपिक जो थोड़े थोड़े डालता हूँ आपको। तो हमें अफगानी और तुर्की एडमिनिस्ट्रेशन के बीच में डिफरेंस जानना ज़रूरी है कि किस तरह अफगानी और तुर्की डिफरेंट है, क्योंकि मैंने पिछले सेशंस में बोला है कि अफगानी सुवेरनिटी नहीं मानते, और तुर्कियों में क्या है, तुर्कियों में थ्योरी ऑफ किनशिप चल रही है। Same goes for Timurids, Timurids में भी एक स्पेसिफिक थ्योरी ऑफ किनशिप है, लेकिन अफगानियों की थ्योरी ऑफ किनशिप थोड़ी सी अलग है। वो हमें समझनी है कि अफगान अफगानियों की थोड़ी थ्योरी ऑफ किंगशिप क्या है, ठीक है। तो पहले तो हम यही एस्टेब्लिश करते हैं कि क्यों, और मतलब समझ रहे डिफरेंस क्या है तिमूरियों में या तुर्की और अफगानियों में, ठीक है, उनके एडमिनिस्ट्रेशन में या सिंपली उनकी थ्योरी ऑफ किंगशिप में। तो सबसे पहले यहीं से शुरू करते हैं, है ना। तो पहला पॉइंट देखिएगा, the Afghan theory of kingship differed from that of Turks, ये मैंने आपको बता दिया। Second point, the Turkish theory of kingship was similar to theory of Christian and Hindu monarchs. क्या है टर्किश थ्योरी ऑफ किंगशिप? कि नोबल, जो नोबल फैमिली है ना, जो नोबल क्लास है, जो रॉयल क्लास है, ठीक है, वो डिवाइन है, या इस तरह कह लीजिए जो रॉयल क्लास है, जो मतलब रूलिंग क्लास है, वो डिवाइन है। भारत में भी, हिंदू में, हिंदू कल्चर में भी जो शासक हैं उनको देवताओं का रूप, राम जो है वो एक आर्यों के शासक थे, उनको देवता का रूप दे दिया गया, right. Same goes for many other many other, मतलब फिर उनको इनकारनेशन भी बताया गया कि वो विष्णु के इनकारनेशन भी है। राम जो है वो एक आर्य शासक हैं जिनको देवता बना दिया गया, राइट। तो सेम गोज फॉर अगर आप पर्शियन एडमिनिस्ट्रेशन से लेंगे, ज़र्क्सीस को देवता घोषित कर दिया गया, ठीक है। अगर आप तुर्कियों का एडमिनिस्ट्रेशन लेते हैं, बलबन ने कहा कि मैं मैं मोहम्मद साहब की परछाई हूँ, मैं अल्लाह की परछाई हूँ, मोहम्मद साहब के बाद मैं ही हूँ। सेम एटीट्यूड अलाउद्दीन खिलजी ने कैरी किया, सेम एटीट्यूड मोहम्मद बिन तुगलक ने कैरी किया। तो और क्रिश्चियनिटी में भी यही होता है कि पोप ये कहता है कि रॉयल जो पोप जो है वो किसी एक शासक को इन मतलब कोरोनेट करता है, और इस सेंस में कोरोनेट करता है कि गॉड ने इसको चूज किया है, गॉड ने इस शासक को, इस फैमिली को चूज किया है, ये डिसेंडेंस है गॉड के। तो क्रिश्चियनिटी में भी है, हिंदुइज्म में भी है, तुर्की में भी है, फारसी में भी है, लेकिन अफगानियों में नहीं है। अफगानी जो है वो उनका अभी भी वो ट्राइबल रिपब्लिक कल्चर है।
वो अपने में से ही लीडर को चूज कर लेते हैं और उस जो भी वो लीडर चूज करते हैं ना, उसका क्लेम ये नहीं होता कि मैं डिवाइन हूँ और मैं हमेशा से मेरा, अब इसके बाद हमेशा मेरा ही जो है वो चलेगा, आ, क्या बोलते हैं, मतलब मेरे डिसेंडेंट्स ही, मेरे मेरे जो सक्सेसर होंगे वही शासक बनेंगे। ये एक बहुत बड़ा कारण है कि अफगानिस्तान वाले, अभी पिछले सेशन में या लाइव क्लास में किसी बच्चे ने पूछा था कि सर अफगानिस्तान कब एस्टेब्लिश हुआ। जो अफगानी ट्राइब्स है ना, उनमें ये थ्योरी ऑफ किंगशिप नहीं है, डिवाइन थ्योरी ऑफ किंगशिप नहीं है। इस वजह से अफगानी जो एम्पायर है वो ज़्यादा समय तक नहीं टिक पाता। क्यों? क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट बढ़ जाता है, क्योंकि जो नोबल्स होते हैं वो सुप्रीम अथॉरिटी नहीं मानते अपने लीडर की, वो मानते हैं कि लीडर हम में से ही एक है। तिमूरी ने क्या कहा, तिमूरी आइडियोलॉजी में क्या है कि कोई आम इंसान आंख उठाकर भी बादशाह की तरफ नहीं देख सकता कि बादशाह की कुर्सी में मैं बैठूंगा या बादशाह की गद्दी पर मैं बैठूंगा, ठीक है। इसीलिए हमें भले ही लेटर मुगल्स कितने भी कमजोर हों, लेकिन कोई वजीर लेटर मुगल की कुर्सी लेता हुआ नहीं दिखता। ये तिमुरिद और ये तिमुरी और मतलब तुर्की आइडियोलॉजी में, तुर्की थ्योरी ऑफ किंगशिप में थोड़ा सा डिफरेंस है, क्योंकि तुर्की थ्योरी ऑफ किंगशिप में हमें वजीर जो है वो सुल्तानों को हटाते हुए नजर आएंगे, बट स्टिल वहां पर वो क्योंकि जो भी वजीर सुल्तानों को हटाते हुए नजर आए, जैसे बलबन है, बलबन ने अगर सुल्तान को हराया हटाया, या उसके अलावा अलाउद्दीन खिलजी ने जलाल को हटाया, तो उन्होंने क्या कहा कि हम डिवा, हम डिवाइन थे, वो डिवाइन नहीं थे। बलबन ने कहा कि मैं हूँ, क्या बोलते हैं, मोहम्मद साहब के बाद या अल्लाह की जो परछाई हुआ मैं हूँ, ठीक है। तो अपने अपने मतलब क्या बोलते हैं थ्रोन पर अपने क्लेम को एक डिविनि डिवाइनिटी जो है वो प्रोवाइड की है तुर्कियों ने, ठीक है। लेकिन अफगानों के साथ ऐसा नहीं है। अफगान का क्या सिस्टम है, इनका थोड़ा सा ट्राइबल रिपब्लिक्स हैं, ये अपने में से एक अपना चीफ चूज करते हैं जो सबसे काबिल होता है, या जो सबसे काबिल होता है वो लड़ झगड़ कर बन जाता है, लेकिन बाकी नोबल्स उसको अपने से ऊपर नहीं समझते, बराबर समझते हैं, इसलिए सोवरेनिटी नहीं मानते किसी की, ठीक है। यही समस्या है कि अफगानी ट्राइबल सिस्टम फ्यूडल रह जाता है बहुत ज़्यादा, सेंट्रलाइज नहीं हो पाता। और जब सेंट्रलाइज नहीं होता है कोई कोई मतलब एम्पायर या कोई डायनेस्टी सेंट्रलाइज नहीं होती है, तो वो लंबे समय तक नहीं टिक पाती है। सेंट्रलाइजेशन की वजह से ही लंबे समय तक टिका जा सकता है। तो अफगानिस्तान में इसीलिए जो है वो कॉन्फ्लिक्ट जोन रहा है अफगानिस्तान, इसलिए अफगानिस्तान से कोई बड़ी डायनेस्टी लंबे समय तक नहीं चली, क्योंकि हम सफ़ावियों को देखें, हम ऑटोमन्स को देखें, हम ख्वारिज्मों को देखें, या उससे पहले बयूद जो थे या दिल्ली सुल्तान थे, फिर मुगल्स थे, ये इनके एम्पायर लंबे चले, ठीक है। अफगानियों के एम्पायर इतने लंबे नहीं चलते। अफगानी कोई लीडर आता है, एक दो जनरेशन उनका रूल रहता है और फिर कोई और आ जाता है, ठीक है, क्योंकि theory of kingship, divine theory of kingship वहां पर नहीं है, राइट। तो देखिएगा, Turkish theory of kingship was similar to the theory of Christian and Hindu monarchs. Next point है, the Turkish sultans right from Sultan Iltutmish to Sayyid rulers Believed in absolute monarchy and some of them claimed even divinity, जैसे बलबन ने, अलाउद्दीन ने। एब्सोल्यूट मोनार्की की जो शासक है वही है एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर, ठीक है। ऐसा अफगानियों में नहीं है, अफगानियों में फ्यूडलिज्म थोड़ा ज़्यादा है as compare to, right. So ये है आपका शेरशाह सूर का एम्पायर। मैंने बोला ना हुमायूं का जब उसने भगाया तो गुजरात उसके कंट्रोल में नहीं था, गुजरात में बहादुर शाह और उसके डिसेंडेंट्स बैठे। बंगाल के एरिया से तो आया ही था कौन, शेरशाह। तो उसको अरब से तो ट्रेड करना है, तो अरब से वो कहाँ से कर रहा है अब ट्रेड, सिंध के रास्ते अरब से ट्रेड कर रहा है। राजपूतों से उलझने का जो है वो, राजपूतों से उलझने की कोशिश शेरशाह ने नहीं करी, क्योंकि उसे पता था राजपूत से उलझोगे तो फिर उन्हीं के मतलब रह जाओगे, उन्हीं से लड़ते रह जाओगे, राइट। सो ये मैप बहुत बेहतरीन है, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट छोटे छोटे शहर हैं, जैसे कि गौड़, ठीक है, ढाका, कूच, बिहार, चौसा, अयोध्या, ठीक है, संभाल, पानीपत, उसके अलावा सरहंद, जलंधर, लाहौर, देखिए इंपॉर्टेंट शहर। यहाँ पर नीचे आपको चंदेरी भी नजर आएगा, रणथंबोर, आमेर, ग्वालियर, चित्तौड़, मेवाड़, ठीक है, यहाँ पर नीचे मांडो भी होगा लेकिन यहाँ पर दिया नहीं हुआ, ठीक। उसके अलावा बड़ौदा, खानदेश, नीचे यहाँ पर क्या है, नीचे विजयनगर है, ये आपके बहमनी और उसके रेमिनेंट्स हैं, ठीक है। तो ये मैप आगे हम डिस्कस करेंगे डिटेल में, बार बार मैं आपको मैप दिखाऊंगा जब भी कोई युद्ध की बात आएगी तो, ठीक है। अच्छा, तो शेरशाह का ये इतना एम्पायर था। शेरशाह ने जो उसके पास था उसको कंसोलिडेट किया, ठीक है। इधर से अरब से ट्रेड हो रहा है मस्त, इधर से जो है वो साउथ ईस्ट एशिया से ट्रेड हो रहा है। उसने गुजरात को कंट्रोल करने का पंगा लिया ही नहीं, कोशिश कर रहा था वो। कलंजर में उसकी मृत्यु हुई, देखिए यहाँ पर कहीं कलंजर है, ये रहा, कलंजर में उसकी मृत्यु हो गई शेरशाह की। कैसे हुई, करते हैं आगे। यहाँ देखिए इधर सफावी हैं, ठीक है, सफावी से उस साइड जो है वो ऑटोमन होंगे, ठीक है, और इधर जो है वो कौन है, शेरशाह, ये अफगानी है। सफावी और ऑटोमन दोनों जो है वो तुर्की हैं। सफावी में थोड़ा सा पर्शियन एलिमेंट ज़्यादा है, ठीक है। सफावी आप कह सकते हैं कि ये फारसी हैं, शिया हैं, ऑटोमन लेकिन हनाफी सुन्नी है, ठीक है। They claimed that Sultan was superior to all in the state and all his nobles, governors, supporters, etc. were his subordinate. So तुर्की किंगशिप क्या है, तुर्की तुर्की की थ्योरी ऑफ किंगशिप क्या है कि सुल्तान सबसे ऊपर है और बाकी सारी नोबिलिटी जितने भी मंत्री हैं वो सब उससे नीचे हैं और बाकी आम जनता का तो कोई मतलब ही नहीं बनता। ये जो थ्योरी ऑफ डिवाइनिटी या थ्योरी ऑफ किंगशिप है ना, ये जापान और चाइना में तो बहुत स्ट्रांग है। आप ये मान के चलिए कि जापान में तो इतना स्ट्रांग है कि लगभग 2000 सालों तक जापान के शासक को आम जनताओं ने देखा ही नहीं।
वो तो आ, क्या बोलते हैं मेजी रिस्टोरेशन के बाद जो है वो मेजी रूलर सामने आए लोगों के। अदरवाइज उससे पहले जो टोकुगावा शोगुनेट या उससे पहले जितना भी शोगुनेट का पीरियड था तो शोगुन तो लोगों के सामने आते थे लेकिन जापानीज रूलर नहीं आता था। जापानीज रूलर जो है वो देवता का डिसेंडेंट माना जाता था और उनको बिल्कुल अंदर रखा रखा करते थे। Same goes for China. China की जो आ, मतलब बीजिंग में जो इंपीरियल सिटी है पूरी, ठीक है, उसमें शासक बैठता था और आम लोग उन्हें नहीं देख सकते थे। ऐसा ही कुछ आपको साउथ ईस्ट एशिया में भी नज़र आएगा कि आम लोगों को छूने का भी मतलब छूना भी अलाउड नहीं था रॉयल फैमिली को, ठीक है। तो ये डिवाइनिटी की जो थ्योरी है, इससे क्या होता है, रॉयल क्लास जो है वो आम जनता से अलग हो जाती है। तो और ओवर द पीरियड जो आम जनता है उनके मन में बैठ जाता है कि हम वो बन ही नहीं सकते, तो चैलेंज कभी होता ही नहीं उनकी अथॉरिटी को, ठीक है। इससे ये फायदा होता है। आगे बढ़ते हैं। लेकिन अफगानियों में ऐसा नहीं था। अफगानियों में कोई भी अफगानी कप्तान को या अफगानी जो भी मतलब हेड है उनका चीफ है उसको चैलेंज कर सकता था, right. Therefore none could none could claim equality with the Sultan and no one had the right to share in the administration of the state but with the consent or orders of the Sultan. तो दिल्ली सल्तनत और मुगलिया सल्तनत में हमें यह डिफरेंस नजर आया, या टर्की थ्योरी ऑफ किनशिप और तिमूरी थ्योरी ऑफ किनशिप के हमें क्या डिफरेंस नजर आया कि टर्की में फिर भी sorry Turkic theory of kinship में फिर भी सुल्तान को हटाने का प्रोविंस था, सुल्तान को मारकर हटाया गया, लेकिन तिमूरियों में ऐसा नहीं था। आप ध्यान देंगे तिमूरियों में सुल्तान मरा है जाकर आ, क्या बोलते हैं, फारूक सियार ने जाकर मारा है, वो भी बैटल में मारा है। कि किसको मारा है फारूक सियार ने, तुरंत कमेंट में बताएंगे। वहां जाके जो है वो किसी तिमूरी डिसेंडेंट को मारा गया है, राइट। लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि उससे पहले नहीं हुआ, औरंगजेब ने भी तो दारा शिकोह को मारा ही था, ठीक है, या डिसेंडेंट्स की लड़ाई तो पहले भी हुई है, लेकिन लेटर मुगल्स की बात कर रहा हूँ, डिसेंडेंट की लड़ाई तो होती ही है, लेकिन जो रॉयल फैमिली है उसको हटाकर कोई और बिठाए, किसी और के इन्फ्लुएंस में बैठे, ऐसा लेटर मुगल्स में हुआ। बट स्टिल बिठाया किसको जा रहा था, मुगल ब्लड को ही बिठाया जा रहा था। बहादुर शाह जफर तक सभी जो हैं वो मुगल खानदान से ही रहे, थोड़े हों चाहे ज़्यादा हों, लेकिन रहे तो तिमूरी क्या बोलते हैं डिसेंडेंट्स के ही। यहाँ पर ऐसा नहीं था, दिल्ली सुल्तान में थोड़ा सा अलग था माहौल, लेकिन अफगानों में बिल्कुल भी नहीं था ऐसा, ठीक है। अफगानी थ्योरी ऑफ किनशिप में बिल्कुल, तो इसीलिए अफगानी एम्पायर जो ज़्यादा लंबे समय तक नहीं टिक सकते। ये आपका ऑप्शनल के लिए सवाल बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, the Afghans on the contrary regarded the sultans as one of the one among themselves और only first among equals, right. तो अफगान जो है वो सुल्तान को अपने अपने बराबर मानते थे, अलग नहीं।
They did not believe in divinity, Afghan did not believe in divinity, बहुत इंपॉर्टेंट है, of the sultan and therefore claimed power and respect in matters of state. ठीक है, सो अफगान क्या कहते थे कि हमें भी इज्जत मिले, इसीलिए अफगान नोबिलिटी से तुर्की नोबिलिटी चिढ़ती थी, क्योंकि तुर्की नोबिलिटी जो है वो सुल्तान को सजदा करती रहती थी और अफगान नोबिलिटी कहती थी कि हम बराबर हैं, मैं क्यों झुकूं आपके आगे। ठीक है, The Afghan theory of kingship thus believed the equality of nobles with Sultan and thus more or less supported an oligarchy. तो अफगान थ्योरी ऑफ अफगान जो, जो भी काउंसिल होती है वो एक ओलिगार्क काउंसिल होती है, ठीक है, कि सारे ही जो है वो बिजनेसमैन है, प्रोमिनेंट बिजनेसमैन है, उन्होंने आपस में जो है वो मिल बांट कर एक किसी को चूज कर लिया अपना लीडर, ठीक है। The primary feature of this theory were rested upon democratic means of electing a head, ठीक है, इलेक्ट करते हैं वो अपने में से हेड, या कोई लड़ झगड़ कर जो प्रोमिनेंट होता है वो पहुंच जाता है, अदरवाइज इलेक्ट किया जाता है, ठीक है। Theory of succession was not there and the sultan was elected by nobility, so there was no theory of succession. इसीलिए वहां पर अफगानिस्तान में एम्पायर एस्टेब्लिश होता हुआ आपको नहीं नजर आएगा, क्योंकि अफगानियों के कल्चर में ही नहीं है एम्पायर बिल्डिंग, राइट। एम्पायर बनते हैं डायनेस्टीज की वजह से, और डायनेस्टीज जो बनती हैं थ्योरी ऑफ किंगशिप पर, मतलब, अ, कि एक, एक ही, एक क्या बोलते हैं, अ, आप मानिए कि एक ही फैमिली के रूलर्स हों, ऐसा अफगानिस्तान में नहीं है, इसलिए वहाँ पर हमें कोई प्रॉपर डायनेस्टीज या एम्पायर नहीं देखने को मिले। Every Afghan noble claimed to be the commander of his forces and did not accept his forces as a part of army of Sultan. देखिए फ्यूडल सिस्टम है, ठीक है, हर एक अफगान लीडर कहता है कि ये मेरी सेना है और मेरे कहने पर चलेगी। फ्यूडलिज्म ही हो गया ना, लैंडेड एरिस्टोक्रेट है, उसके पास फोर्स है और वो सेंटर को आंखें दिखा रहा है कभी भी, और सेंटर को उसके आगे मतलब सेंटर को रिक्वेस्ट करनी पड़ रही है कि सेना भेजो, और उसकी डिस्क्रिप्शन पर है वो सेना भेजे या ना भेजे। तो इसीलिए रोहिलों से डर, मतलब रोहिलों से जो है वो पंगा रहता था सबका, क्योंकि रोहिल जो है वो बंगश पठान थे, मतलब जो रोहिल थे उनकी अपनी सेनाएं थी और वो मन मर्जी से वो चाहे तो अंग्रेज़ों का साथ दे देते थे, वो चाहे तो अवध का साथ दे दिया, चाहे तो दिल्ली का साथ दे दिया, चाहे तो बंगाल का साथ दे दिया, ठीक है। तो रोहिलों का कॉन्फ्लिक्ट जो है वो दिल्ली अवध के साथ यही रहता था कि वो केवल अपने क्लैन के लिए, अपनी ट्राइब के लिए लॉयल थे, वो सुल्तान के लिए लॉयल नहीं रहते थे, राइट। सो अफगानियों में ऐसा था ही नहीं, अफगानियों का अपना ट्राइब और अप, अपना सिस्टम, राइट। तो अगर वो लड़ेंगे तो वो फिर खम्स के लिए लड़ेंगे। Next point, nobles kept their own army and enjoy jagirs and privileges in equality with sultan. देखिए जो अफगान नोबल है वो सुल्तान के बराबर मानता है अपने आप को, वो कहता ही नहीं कि मैं तुमसे नीचे हूँ। अगर किसी, मान लीजिए अगर, अ, दिल्ली, दिल्ली सुल्तानत के अंडर कोई अफगान रूलर था, मान लीजिए, अ, क्या बोलते हैं बिहार के या बंगाल के, तो वो अपने आप को बराबर मानते थे सुल्तान के, ठीक है, जबकि उनको जागीरें दी जाती थी, राइट। सो वो लैंडेड एरिस्टोक्रेट थे बेसिकली, समझ रहे हैं। फ्यूडल, फ्यूडलिज्म को मैं बराबर जोड़कर चल रहा हूँ, इस कॉन्सेप्ट को आपको दिमाग से बाहर नहीं रखना, दिमाग के अंदर रखना है फ्यूडलिज्म, ठीक है। In fact sultan was dependent on nobles for man and resources obviously, क्योंकि बंगाल जैसा रीजन अफगानियों ने अपने कंट्रोल में रखा हुआ था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे Sher Shah Suri. सो आपको समझ आया अफगानियों और तुर्कियों में क्या डिफरेंस है, अफगानियों की थ्योरी ऑफ किंगशिप क्या है और तुर्कियों की थ्योरी ऑफ किंगशिप क्या है, ठीक है। अब Sher Shah Suri के बारे में देखते हैं। ऐसे में Sher Shah Suri ने क्या फैसले लिए। Early life and rise to power देखिएगा। तो मैं उस कहानी में नहीं जाऊंगा कि शेर खां का टाइटल कैसे मिला, किससे शादी करी, वो सब ऑप्शनल के टाइम में वो कहानियाँ सुनाऊंगा मैं आपको। प्री से रिलेटेड जो पॉइंट है, बिल्कुल कंसाइज पॉइंट, उन पर हम ध्यान देंगे जो एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, फालतू कहानी नहीं कराऊंगा आपको मैं, ठीक है। फरीद खां उसका नाम, ठीक है, खां जो है वो मिलिट्री टाइटल, राइट। तो Farid who later came to be known as Sher Khan and subsequently Sher Shah was the son of a Jagirdar under kingdom of Jaunpur. So Jaunpur कहाँ है आपकी? दिल्ली और बंग-, बिहार के बीच में जो है वो क्या है, जौनपुर है। तो जौनपुर यानी कि जो अनुगंगा वाला एरिया है ना, मतलब सेंट्रल, अ, जो बाद में फिर जो अवध के, अवध के नाम से जो जाना गया है, ठीक है, उसको मान लीजिए। तो जौनपुर में एक जागीरदार हैं, अफगानी हैं तो ऑब्वियसली जागीरदार ही होंगे, ठीक है, अफगानियों को देनी पड़ती है जागीर, बराबर स्टेटस देना पड़ता है अगर अफगानी के, अफगानी से एडमिनिस्ट्रेशन चलवाना है आपको तो, राइट। सो ही वाज, मतलब कह, कह सकते हैं आपकी नोबिलिटी से आता है Sher Shah. His father Hasan Khan Sur, Sur जो है इनका ट्राइबल टाइटल है, held the jagir of Sasaram in Bihar during the rule of Lodis. तो देखिए बिहार, जौनपुर का एक्सटेंशन बिहार तक है, दिल्ली का एक्सटेंशन जो है वो इलाहाबाद तक मान लीजिए, दिल्ली दोआब का एक्सटेंशन, ठीक है। फिर उसके बाद इलाहाबाद से लेकर बिहार तक का रीजन जो है वो जौनपुर, और जौनपुर के बाद बंगाल है, है ना, बंगाल के अंदर ही आता है बिहार, और बिहार धीरे धीरे जो है वो एस्टेब्लिश हुआ, लेकिन बंगाल के अंदर ही रहता था ऑलमोस्ट। सो जौनपुर और फिर इधर आप मान सकते हैं इधर कौन है, बंगाल है। Sher Shah helped his father in the administration of his jagir. तो शेरशाह बचपन से ही एडमिनिस्ट्रेशन में काम कर रहे थे, तो रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन की काफ़ी अच्छी नॉलेज थी शेरशाह को।
नेक्स्ट देखिएगा, Later he developed differences with his father and left him. He served under Afghan nobles. After the death of his father in 1524, he was given his father's Jagir by Ibrahim Lodi. तो कुछ समय बाद फादर का साथ छोड़ा, ठीक है, अफगान नोबल्स के अंडर काम किया। फिर इब्राहिम लोदी ने वापस जो है उसको ससाराम की प्रोवाइड कर दी जागीर, और ससाराम जो है वो अंत तक कैपिटल रहा, ठीक है, सूरों का, मतलब शेर शाह का कैपिटल तो एटलीस्ट ससाराम रहा, ठीक है। He had to enter into conflict with his family to take possession of the jagir. He very effectively managed the jagir. So देखिए, ये जो पॉलिटिकल हिस्ट्री है हमें इनसे ज़्यादा मतलब नहीं है, हमें केवल ये पता होना चाहिए कि इब्राहिम लोदी ने उसको ससाराम जो है वो 1524 में दे दिया शासन करने को, ठीक है। आगे देखिए, he also acquired great military and administrative skills, क्योंकि इतना बेहतरीन शासक रहा और बहुत बेहतरीन शासक रहा। आज, आज मैं उसके आपको एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स बताऊंगा और वहाँ हम समझेंगे कि क्यों उसको कहा जाता है one of the greatest administrator of medieval India, ठीक है। His capabilities made him leader of Afghans. अब केपेबल था और अफगान जो है वो अपने में से केपेबल जो है वो लीडर ढूंढ लेते हैं और उसको जो है वो अपना आका चूज कर लेते हैं, ठीक है। मतलब आका नहीं, आका जो है वो मालिक होता है, मालिक मालिक गुलाम वाला जो रिलेशन होता है उसमें उसमें शब्द इस्तेमाल होता है आका, लेकिन अपना जो है वो चीफ सरदार जो है वो घोषित कर देते हैं। अच्छा, he emerged as the most most powerful military commander in eastern province. Sher Shah continued consolidating his position in Bihar. तो पहले तो उसने बिहार कंसोलिडेट किया, फिर उसके बाद उसने बंगाल को कंसोलिडेट किया, फिर उसके बाद उसने जौनपुर को कंसोलिडेट किया और फिर उसने दिल्ली को धरा, ठीक है। ये प्रोसीजर रहा उसका। He had to enter into number of conflicts with prominent Afghan nobles in Bihar and ruler of Bengal. Sher Shah wished to establish himself as undisputed Afghan leader. He invaded the he invaded the Bengal and defeated Mahmud Shah. ध्यान रखेंगे, बंगाल में शाह कौन थे Afghan? Mahmud Shah, the independent ruler of Bengal in the battle of Surajgarh. बहुत important, 1534 battle of Surajgarh defeated the Shah of Bengal and captured Bengal. एक बार बंगाल आ गया तो बिहार तो अपना है ही, फिर इसके बाद अब जौनपुर और दिल्ली की तरफ उसकी उसका सफर जो है वो शुरू होता है। फ्रॉम बंगाल द एक्सट्रैक्ट, अब बंगाल उसके हाथ में आया तो आप समझ ही गए साउथ ईस्ट एशिया का, चाइना का, दक्षिण भारत का सारा ट्रेड उसके पास, सारा धन, सोच रहे हैं बंगाल में कितना धन होगा, वो सारा धन शेरशाह के पास, इतना धन उसके पास, वो सारा धन उसने मिलिट्री पर खर्च किया, सेना इक्विप किया, घोड़े मंगवाए अरब से, जबरदस्त बेहतरीन घोड़े, आर्टलरी मंगवाई, जबरदस्त आर्टलरी, ठीक है, और अपनी रेगुलर सेना को रिक्रूट किया, मतलब उनको ट्रेन किया और अपनी आर्मी स्ट्रेंथ को बढ़ाया, right, which helped him to raise a bigger army. He finally succeeded in establishing himself as most powerful Afghan chief in eastern India. ठीक है, बंगाल को हराकर, ऑब्वियसली बंगाल सबसे बड़ा प्रोविंस था, बंगाल को हराकर सबसे पावरफुल अफगान लीडर बन गया वो। नेक्स्ट देखिए, अब बढ़ते हैं हुमायूं की तरफ। बंगाल आ गया कंट्रोल में, अब हुमायूं को लपेटते हैं। हुमायूं वाज क्वाइट सस्पिशियस ऑफ, अब हुमायूं बैठे हैं दिल्ली आगरा। अब हुमायूं दिल्ली आगरा बैठ के देख रहे हैं कि अफगान रूलर जो है वो उसने बंगाल कैप्चर कर लिया और ऐसा ना हो कि वो जौनपुर को धरे। ठीक है, बंगाल बिहार उसका आ गया, तो जौनपुर जो है वो दिल्ली, दिल्ली आगरा के कंट्रोल में, यानी मुगलों के कंट्रोल में था। तो जौनपुर के जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं, गवर्नर हैं जौनपुर के, उसको कहा गया, जिनका नाम है हिंदू बेग। हिंदू बेग को कहा हुमायूं ने कि जाकर कंट्रोल करो शेरशाह को। ठीक है, Humayun was quite suspicious of Sher Shah's ambitions and underestimated the extent and capability. He asked his governor of Jaunpur, Hindu Beg, to check the movements of Sher Shah. In the meantime, Sher Shah captured Gaur, the capital of Bengal. उसके बाद अब उसने गौड़ भी कैपिटल कैप्चर कर लिया। मैंने आपको मैप में गौड़ कहीं दिखाया भी था, देखिएगा यहाँ पर इस मैप में, यस ये है गौड़ जो है उसने कैप्चर कर लिया। गौड़ पर फोर्टिफिकेशन थी, चिट्टागोंग तक देखिए आप कैप्चर कर रखा है इसने। ठीक है, ढाका इसके कंट्रोल में, बिहार, कूच बिहार इसके कंट्रोल में आ गया। ठीक है, बिहार इसके कंट्रोल में आ गया, चौसा इसके कंट्रोल में आ गया। अब धीरे धीरे जो है वो दिल्ली दोआब की तरफ बढ़ेगा ये। ठीक है, आगे देखते हैं। While Humayun was moving towards Bengal, Sher Shah took a strategic move and controlled the route of Agra, making communication difficult for Humayun. अब देखिए, हुमायूं बंगाल आया, हुमायूं बंग, और शेरशाह ने बंगाल में क्या व्यवस्था कर रखी थी, पूरी ऐशो आराम की। हुमायूं बंगाल में ऐशो आराम कर रहा है, ठीक है, इस मैप में देखिए। और शेरशाह ने क्या किया, शेरशाह ने हुमायूं को बंगाल, हुमायूं सेना लेकर बंगाल पहुंचा हुआ है और शेरशाह ने बंगाल छोड़ दिया है और शेरशाह ने चौसा में रास्ता बंद करके बैठा है। ठीक है, कि अब जाओगे तो वापस दिल्ली। अब यहाँ पर उसने चौसा में रास्ता बंद कर लिया, ठीक है, बक्सर में रास्ता बंद कर लिया और दिल्ली में बैठा है हिंडाल, हुमायूं का भाई। अब हिंडाल जो है वो मैसेज डाल रहा है, मतलब बार बार जो है वो मैसेज भेज रहा है हुमायूं को कि भाई वापस आ जाओ, भाई वापस आ जाओ, दिल्ली हाथ से निकल रही है, नोबल्स जो हैं वो गद्दार निकल रहे हैं। हुमायूं नहीं मान रहा। आठ महीने तक हुमायूं बंगाल पड़ा रहा। हिंडाल ने क्या किया, हिंडाल ने अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया और उसने कहा कि मैं हूं अब बादशाह। अब ये सुनकर जो है फिर अब मूव करना शुरू किया हुमायूं ने दिल्ली की तरफ। लेकिन जब हुमायूं दिल्ली की तरफ जा रहा था तो चौसा में उसको कौन मिल गया, क्या नाम है इसका, शेरशाह। और ये सारे कम्युनिकेशन जो है वो हुमायूं के बंद कर रखे थे इसने, क्योंकि हुमायूं अब दिल्ली को मैसेज भेज रहा था कि भाई हिंडाल सेना भेजो, तो हिंडाल तक मैसेज या तो पहुंच नहीं रहा था, और अगर पहुंच भी रहा था तो हिंडाल सेना नहीं भेज रहा था। तो इस तरह जो है वो हराया किसको, हुमायूं को। तो कुछ हुमायूं की गलतियां थी भी, हुमायूं का भी कैरेक्टर कमज़ोर था, प्लस शेरशाह थोड़ा जो है वो एफिशिएंट और स्ट्रांग भी था। On the other hand Hindal Mirza, brother of Humayun, who was supposed to provide supplies for his army, declared his independence. Humayun ने क्या किया, अपने आप को आज़ाद घोषित कर दिया। दूसरा पॉइंट, ठीक, समझ गए आप ये ये कहानी मैंने आपको पिछले सेशन में भी बताई थी। Now Humayun decided to return to Chunar. When he reached Chausa, अब हुमायूं जो है वापस जाने की कोशिश कर रहा है बंगाल से। जब चौसा पहुंचा, he encamped on the western side of river Karmanshah, Karmanasha. तो ये आपको रिवर का नाम पता होना चाहिए। चुनार वापस जा रहा था वो, चौसा में जो है वो क्या बोलते हैं कैंप डालना पड़ा क्योंकि सामने अफगान सेना थी। Sher Shah attacked Humayun at the bank of the river and defeated him. और मैंने आपको बताया ना, बारिश हुई एकदम से, तीन महीने तक शेरशाह ने, आठ महीना बंगाल में अटका हुआ, तीन महीना शेरशाह ने फिर उसको चौसा में बिठाया। फिर जब बारिश हुई, भगदड़ मची हुई थी पूरी, मतलब फ्लड आ गया था कैंप्स में, शेरशाह ने अटैक कर दिया। और ऐसे में काफ़ी बड़ी संख्या सेना की जो है वो डूब गई, आ, क्या बोलते हैं, हुमायूं की। और हुमायूं खुद जो है वो डूबता डूबता बचा, एक बिश्त ने जो है वो हुमायूं को बचाया वहाँ पर। और शेरशाह ने क्या किया, इसके बाद अपने आप को इंडिपेंडेंट किंग घोषित कर दिया कि ये पूरा जौनपुर वौनपुर सब मेरा है। अब उसके बाद कूच करना शुरू किया उसने दिल्ली की तरफ। Humayun could escape but most of his army was destroyed. ठीक है, देखिए ये है चुनार फोर्ट और यहाँ पर जो है वो कैप्चर किया और फिर उसके बाद आगे बढ़ा कौन, शेरशाह। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, with difficulty he could reach Agra. कौन, हुमायूं। हुमायूं जो है वो बहुत मुश्किल से आगरा पहुंचा। ठीक है, his brother Kamran moved out of Agra towards Lahore leaving Humayun with small force. Hindal तो पहले गद्दारी कर चुका था, कमरान जो है वो लाहौर निकल गया। ठीक है, और मतलब ऐसे मौके में हुमायूं को किसी ने साथ नहीं दिया। शेर शाह अब जो है वो आगरा की तरफ मूव करना शुरू करता है। ठीक है, अब हुमायूं को पता है अगर शेर शाह जो है वो आगरा पहुंच गया तो सब खत्म है, तो कन्नौज में जो है वो शेर शाह को रोकने के लिए सेना जो है वो कन्नौज लेकर बैठा फिर Humayun. Humayun also came forward with his army and the armies of the two clashed at Kannauj. एक महीने तक पहले तो बैठे रहे, ठीक है, हुमायूं की सेना में दो लाख सैनिक जुड़ गए, लेकिन सब मैक्सिमम सैनिक इरेगुलर थे, जबकि सामने शेरशाह की सेना में लगभग मतलब मेजॉरिटी ऑफ सेना जो है वो कैवलरी की थी और वेल वेल ट्रेंड कैवलरी और बेहतरीन घोड़े थे। ठीक है, तो बहुत आसानी से शेरशाह हरा दे रहा था हुमायूं को। Humayun was defeated badly in the battle of Kannauj 1540। इतना बैडली कि मोस्ट ऑफ उसकी सेना जो है वो मार दी गई थी और जो उसके गिने चुने कुछ पाँच सात हजार सैनिक बचे थे उसको लेकर अब वो भागा लाहौर की तरफ। ठीक है।
अब शुरू करते हैं। अब यहाँ से आगे की कहानी आप जानते हैं, मैंने आपको बताया था, हुमायूं फिर लाहौर भागा, लाहौर से सिंध और फिर सिंध से पर्शिया, ठीक है, ये तो हमने पिछले सेशन में देखा ही है। अब देखते हैं शेरशाह जब दिल्ली पहुंचा तो उसने क्या किया, हुमायूं को भगाकर शेरशाह ने क्या किया आगे, राइट। सो अभी तक की कहानी ये तो हमने पढ़ ली है ना, चौसा और कन्नौज की बैटल तो हमने जान ली है ये। नेक्स्ट देखिएगा, he defeated and conquered Malwa. उसके बाद अब उसने, देखिए मैप में बताता हूं आपको मैं, बंगाल तो उसका था ही है ना, बंगाल बिहार वाला उसका ही है, जौनपुर उसने जीता और अब दिल्ली भी उसकी है, दिल्ली उसकी है तो ऊपर पंजाब भी उसका है, पंजाब तक पूरा है। अब पंजाब के बाद नीचे सिंध, नीचे मुल्तान और सिंध जीतना है, ठीक है, दिल्ली के नीचे मालवा को जीतना है और इधर गुजरात है, इन सारे रीजन को कंट्रोल करना है। इधर ईस्ट साइड क्या बोलते हैं इसको, जौनपुर, बिहार और बंगाल इसी के ही हैं पूरे। सो अब मालवा को जीतने की कोशिश करी। Malwa in 1452, sorry 1542 which was followed by Chanderi. So Malwa और मालवा के बाद नीचे उसके फोर्ट है चंदेरी, साइड में एक फोर्ट है कलंजर, है ना। In Rajasthan he led campaigns against, Rajasthan में देखिए यहाँ बीच में राजपूताना है, राजपूताना भी जरूरी है अगर राज, अगर गुजरात तक पहुंचना है तो। मारवाड़, रणथंबोर, नागौर, अजमेर, मेरता, जोधपुर एंड बीकानेर। लेकिन मैक्सिमम कैंपेन्स जो हैं वो उसके पूरी तरह कंट्रोल नहीं कर सका, क्योंकि राजपूत भी फाइटिंग, मतलब समझ रहे हैं, अफगान भी वॉरिंग ट्राइब्स हैं, अफगान भी राजपूत टाइटल यूज कर लेते हैं, ठीक। He defeated rebellious rebellious Afghans in Bengal. Bengal में जो रेबिलियन कर रहे थे उनको हराया। ये है देखिए मालवा वाला रीजन, ठीक है। वैसे तो ये मैप बहुत बाद का है, लेकिन आपको पर्सपेक्टिव आ जाए, ये मालवा वाला रीजन है। और इसी मालवा वाले रीजन में मैं एक सेकंड आपको दूसरे मैप में ज़रा दिखा दूं। इस मैप में देखिए, ठीक है, इस मैप में आपको ये सारी जो है वो सेटलमेंट्स नज़र आ जाएंगी। ये रहा चंदेरी, ठीक है, ग्वालियर, ग्वा, ये मालवा के रीजन में ही है ये, ठीक है। उसके अलावा ये रणथंबोर जो है वो थोड़ा इधर बना दे, रणथंबोर थोड़ा ऊपर है, ठीक है। ये रहा आपका मालवा वाला रीजन। तो ये सारा जो है वो कंट्रोल किया किसने, शेरशाह ने, ठीक है। तो ये मैप आप डिटेल में पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट मैप है। आगे देखिएगा, तो ये मांडू वाला रीजन, कल भी जो है वो जिक्र आया था मांडू का, चंदेरी और नीचे मांडू। जब हुमायूं भगा रहा था किसे, बहादुर शाह को, तो उसने मांडू में शरण ली थी, ठीक है। By 1545 he had established himself as supreme ruler from Sindh, Punjab to whole of Rajputana in west and Bengal in east, right. So खुद को प्रोक्लेम कर दिया, लेकिन राजपूत जो है वो मानने वाले तो थे नहीं, आसानी से अपने आप को आज़ाद घोषित कर देते थे। लेकिन जो उसके डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में था वो पंजाब, मुल्तान, सिंध, पंजाब के बाद दिल्ली, जौनपुर, बिहार, बंगाल और दिल्ली के नीचे मालवा, ठीक है। गुजरात और राजपूताना सूडो फॉर्म में आप मान सकते हैं इसके कंट्रोल में, ये इतना रीजन, गुजरात नहीं था उसके कंट्रोल में, इतना रीजन, और बुंदेलखंड भी थोड़ा बहुत उसके कंट्रोल में था, राइट। इतना की इन्फ्लुएंस हो राजपूतों पे और बुंदेलखंड पे इन्फ्लुएंस था, मालवा और ये रेस्ट ऑफ द रीजन जो है वो उसने कंट्रोल में लिए, ठीक है। यहीं से ही तो ट्रेड है ना सारा important. Then he return towards Bundelkhand. Bundelkhand में कौन है? फोर्ट कलंजर, ठीक है। मालवा में ग्वालियर का, और क्या बोलते हैं मालवा में एक तो ग्वालियर का फोर्ट है और दूसरा यहाँ पर जो मैंने जिक्र किया था उसका कहाँ गया, चंदेरी का फोर्ट है मालवा का, ठीक है। और बुंदेलखंड का एक इंपॉर्टेंट फोर्ट है कलंजर। अब कलंजर में जो है वो गलती कर दी, बहुत समझ रहे हैं, बहुत ज़्यादा ही मतलब एंथुजियास्टिक था, लड़ने में सबसे आगे खड़ा रहता था और तोप चला रहा था खुद। तो अब मॉडर्न डेज, मॉडर्न डे जो आर्टिलरी है ना वो वेल रिसर्च्ड है। उस समय की जो आर्टिलरीज थी ना वो बैकफायर कर देती थी, फट जाती थी, उनमें कई तरह की कमियां होती थी। तो खुद आर्टिलरी चला रहा था चंदेरी के फोर्ट को तोड़ने के चक्कर में, और खुद आग लगाते हुए जो है वो क्या बोलते हैं जो आर्टिलरी होती है उसमें ब्लास्ट हो गया और उसमें घायल होने की वजह से उसकी होगी मृत्यु, right. Here while besieging the fort of Kalinjar, he died in 1455 in an accidental blast of gunpowder. ठीक है, गन पाउडर में ब्लास्ट हुआ और उसकी मृत्यु हो गई उससे। अब एडमिनिस्ट्रेशन देखते हैं शेर शाह, शेरशाह का। तो शेरशाह के आपको कैंपेन्स पता चले, ठीक है, चंदेरी वाला, कलंजर वाला, उसके अलावा बुंदेल, बुंदेलखंड में जो, बुंदेलखंड में कलंजर में उसकी मृत्यु हुई, ठीक है। उसके अलावा जो रीजन जीते हैं आपको बताया ही मैंने, है ना, दिल्ली के बाद पंजाब, मुल्तान, सिंध, तो ये तो नेचुरल है और पहले वो जीतता ही आ रहा है, ठीक है, बंगाल, बिहार, जौनपुर, दिल्ली। अब आगे बढ़ते हैं, अब उसका एडमिनिस्ट्रेशन देखते हैं। पॉलिटिकल हिस्ट्री में सवाल नहीं बनता इतना इंपॉर्टेंट, सवाल जो है वो यहाँ से बनेगा, एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री से जो है वो इंपॉर्टेंट सवाल या ज़्यादा सवाल बनते हैं। देखते हैं administration of Sher Shah. As we know the as we know the replacement of Lodis, the first Afghan rule ended in 1526। So Lodi जो है वो पहला अफगान रूल है, जबकि तुर्की जो है वो किसको कहते हैं, तुर्की किसको अफगान कहते हैं, ठीक है, कौन सा ऐसा दिल्ली सुल्तान है, तुगलक है या खलजी है, ठीक है, जिनको तुर्की कहते हैं कि नहीं तुम भी अफगान ही हो, ठीक है। लेकिन जो वाइडली एक्सेप्टेड ये है कि वो लोग सब तुर्की हैं, ठीक। Lodi other Lodi on the other hand were Afghan, right. तो लोदियों के बाद लोदी जो है वो पहला अफगान रूल है दिल्ली सल्तनत मतलब मिडिवल इंडिया का। उसके बाद दूसरा अफगान रूल है किसका, शेरशाह का, ठीक है।
After a gap of 14 years it was established again by Sher Shah Suri in 1540। तो 1526 में किसने हटाया? बाबर ने, तिमूरी ने हटाया, और फिर 1540 में आकर शेरशाह ने फिर से जो है वो एस्टेब्लिश कर दिया अफगानियों का रूल इंडिया में, ठीक है। Thus it was also called in history the second Afghan empire. बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है, सेकंड अफगान एम्पायर किसको कहा जाता है? सूर एम्पायर, ठीक है। Sher Shah Suri, also known as Sher Khan और the Lion King, was one of the greatest administrators of medieval Indian history undoubtedly, ठीक है। क्योंकि जो रिफॉर्म्स देखिए बलबन के टाइम से शुरू हुए थे, थोड़े बहुत रिफॉर्म्स किया बलबन ने, राइट। अलाउद्दीन खिलजी ने उसको थोड़ा सा बढ़ाया, मोहम्मद बिन तुगलक ने फिर बढ़ाया, फिर उसके बाद फिरोज शाह तुगलक ने, फिरोज शाह तुगलक के बाद जो है वो थोड़ा थोड़ा सा जो है वो सिकंदर और इब्राहिम लोदी ने भी, लेकिन इन सारे रिफॉर्म्स को बेटर लेवल पर लेकर गया कौन? शेर शाह सूरी। और शेर शाह सूरी के द्वारा किए हुए रिफॉर्म्स को फिर आगे जो है वो इम्प्रूव किया अकबर ने, ठीक है। तो ये आपको, ये क्या है? ये एडमिनिस्ट्रेशन का प्रोसेस ऑफ चेंज है। हमें बलबन से लेकर अकबर और फिर अकबर के जो डिसेंडेंट्स हैं, अकबर के जो सक्सेसर्स हैं, उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन में क्या चेंज किया, ये प्रोसेस ऑफ चेंज एडमिनिस्ट्रेशन का हमें समझना है, सवाल इस पर बनता है, ठीक है। Both pre and mains, mains किसमें? ऑप्शनल में, right. Sher Shah Suri's administration was based on old institutions but with a new spirit, and this task attained too much success that he almost transformed the medieval Indian administration and made it serve the interest of people. देखिए ओल्ड इंस्टीट्यूशंस क्या चल रहे हैं, पुराना फारसी एडमिनिस्ट्रेशन जो तुर्की लेकर आए थे अपने साथ, ठीक है, यानी कि इक्तेदारी सिस्टम। ओल्ड इंस्टीट्यूशन के साथ उसने जो है वो कुछ नए एक्सपेरिमेंट्स अपने जोड़े, और जो बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेशन निकल कर आया जब तक शेरशाह जिंदा था और फिर इस्लाम शाह के समय में 8 साल तक जो है वो बहुत बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेशन चला इंडिया का, ठीक है, बहुत स्मूथ एडमिनिस्ट्रेशन। आइए देखते हैं कैसे। सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन की बात करते हैं तो ऑब्वियसली सेंट्रल एंड प्रोविंशियल दो, दो टाइप के एडमिनिस्ट्रेशन होंगे, ठीक है। प्रोविंस को क्या कहा जाता है, आगे बताऊंगा प्रोविंस को क्या कहा जाएगा। Like all rulers sultanate of like all rulers of the Sultanate of Delhi, Sher Shah was despot and was at the top of the central administration. So central administration उसका हेड कौन है? शाह है himself, right. But unlike his predecessors, he was a benevolent despot exercising power for the benefit of people. अब इब्राहिम लोदी की तरह नहीं कि मार रहा है पीट रहा है सबको, सबको खुद मार रहा है पीट रहा है, टॉर्चर कर रहा है, ठीक है। Sher Shah Suri was a benevolent despot, हाँ तो वो आ, मतलब मोनार्क ही, लेकिन बेनेवलेंट था, लोगों की भलाई के लिए बहुत काम किया उसने, बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो वो एज एन एडमिनिस्ट्रेटर अपनी जिम्मेदारियां समझता था और उसने निभाई भी, ठीक है। कैसे कैसे निभाई हैं एग्जाम्पल्स देखेंगे आज हम। Till all the strings of policy and civil and military powers were concentrated in his hand. So शाह है बीच में, सेंटर में। शाह के पास जो है वो सारी पॉलिटिकल शक्तियां हैं, सारी मिलिट्री शक्तियां हैं और सारी आप ये मान के चलिए कि लेजिस्लेटिव यानी कि पॉलिसी बनाने की शक्तियां जो हैं वो इसी के पास हैं, ठीक है। सारी पॉलिटिकल शक्तियां, सारी फैसला लेने की, सारे एग्जीक्यूटिव एग्जीक्यूशन एग्जीक्यूटिव जो पूरी अथॉरिटी है वो शाह के हाथ में। जबकि डिपार्टमेंट्स हैं फर्दर आगे, जैसे दीवान वजारत है, लेकिन फाइनल फैसला शाह का है, ठीक है। His ministers were in charge of daily routine work of administration. Sher Shah, uh, Sher Shah's four ministers after the model of Sultanate period. तो शेरशाह के चार मिनिस्टर थे, सल्तनत पीरियड में भी ये चार मिनिस्टर रहा करते थे। दीवाने वजारत यानी कि जो वजीर होता है, ठीक है, उसके बाद दीवाने रिसालत, दीवाने अर्ज और दीवाने इंशा। क्या होता है ये आगे एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। बिसाइड्स देम, सो इंपॉर्टेंट है ये terminology. Now this is a question of terminology, ठीक है। ये क्या है हमारा टर्मिनोलॉजी का क्वेश्चन है, टर्म्स हैं ये इंपॉर्टेंट और इन पर सवाल बनता है administrative terms. Besides them there were several minor officers, two of whom chief Qazi and the head of news department, chief Qazi and the head of news department, news department का हेड, ठीक है, आ, मतलब आमिर बरीद या दीवाने बरीद कह सकते हैं आप इसे, इंजॉयड फेयरली हाई रैंक। तो चार तो ये मिनिस्टर्स और उसके अलावा चीफ काजी, ठीक है, काजी सदर, ठीक है, और उसके बाद जो है वो क्या है, सॉरी नॉट काजी सदर, काजी कजात, और फिर दूसरा जो है क्या है आपका आमिर बरीद। The head of the Diwani Wazarat was called the Wazir, ठीक है। वजीर जो है क्या है वो बेसिकली जो शाह होता है, शाह की मदद करने के लिए बैठा होता है एक साइड वजीर, ठीक। He was the minister of revenue and finance administration. जितना भी रेवेन्यू कलेक्शन होता है उस सब का हिसाब किताब किसके पास होता है, वजीर के पास। अब फारसी एडमिनिस्ट्रेशन में ना वजीर के पास मिलिट्री अथॉरिटी भी होती थी, ठीक है। इस करेक्टर को भी कहीं ना कहीं कुछ शक, कुछ भारतीय मतलब तुर्की और अफगानी रूलर्स ने और फिर तिमूरियों ने फॉलो किया है कि वजीरों को मिलिट्री अथॉरिटी भी दी जाए, या इस तरह पुट करें कि सभी नोबिलिटी को सेना रखनी ही रखनी है, जो कि मनसबदारी सिस्टम में था कि सभी नोबल्स को सर्टेन लेवल ऑफ जाट सवार मेंटेन करने ही करने हैं, ठीक। And was therefore in charge of income and expenditure of empire. So आप मान के चलें कि एक्सचेकर था ये, ठीक है। फाइनेंस जो है वो किसके हाथ में था, फाइनेंस मिनिस्टर आप मान के चलें सुल्तान का, शाह का। Besides he exercised a general supervisory authority over other ministers. So और वजीर जो है वो काइंड ऑफ लेट्स से वजीर बेसिकली प्राइम मिनिस्टर ही होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर के पास जो है वो फाइनेंस मिनिस्ट्री भी है, प्लस वो कैबिनेट को भी संभाल रहा है, सभी मिनिस्टर्स को संभाल रहा है, ठीक है।
नेक्स्ट आएगा दीवाने अर्ज। तो दीवाने अर्ज आप जानते हैं, it is department, military department. So दीवाने अर्ज का जो हेड है, दैट मीन्स अर्ज ए मामलिक, वो क्या करता है? वो सेना की रिक्रूटमेंट, राइट, सेना के जितने मतलब सैनिकों का जो है वो चेहरा और हुलिया बनाना, घोड़ों पर दाग लगाना, क्योंकि ये सारी चीज़ों को रिवाइव किया फिर से या कंटिन्यू रखा Sher Shah Suri ने। बेहतरीन अलाउद्दीन खिलजी की ये रिफॉर्म्स थे, ठीक है। तो दीवाने अर्ज जो है वो मिनिस्ट्री, आर्मी का मिनिस्टर था, लेकिन आर्मी के फैसले जो है वो स्टिल भी आर्मी का commander in chief, final commander in chief कौन था? Shah himself, right. He was not the commander in chief. ध्यान देंगे, दीवाने अर्ज जो है वो कमांडर इन चीफ नहीं होता, कमांडर इन चीफ जो है वो शाह खुद होता है। Commander in chief, not the commander in chief, right, of the army, but was in charge of recruitment, organization and discipline. He had to make arrangements for payments of salaries of the troops and officers and to look after the disposition of the army on the field of battle. So समझ रहे हैं, मतलब मैनेजमेंट है वो, आर्मी का मैनेजमेंट का वाला रूप है, है ना, मैनेज करना आर्मी को, मैनेज करने का काम किसका है? दीवाने अर्ज डिपार्टमेंट है। और आमीर ममलुक जो है वो मतलब पोस्ट का नाम है, ठीक। द थर्ड मिनिस्ट्री कौन सी है? दीवाने रिसालत और दीवाने मुहतासिब, बहुत इंपॉर्टेंट। ये क्या करती है? The ministry in charge of department may be called the foreign minister. ये है फॉरेन मिनिस्टर जो कि अपनी नोबिलिटी के साथ भी कॉरेस्पॉन्ड करती है और आस पड़ोस के राज्यों की नोबिलिटी के साथ भी, वो है दीवाने रिसालत, ध्यान रखेंगे आप। His, his duty was to be in close touch with ambassadors and envoys sent to and received from foreign states. He must also have been in charge of diplomatic correspondence and sometimes the charity and endowment departments too was placed under him. तो एक ही व्यक्ति को कई सारी जिम्मेदारियां, लेकिन प्राइम जिम्मेदारी क्या है? Foreign affairs. So he was ministry of foreign affairs, right. तो नेक्स्ट देखिएगा, द फोर्थ मिनिस्ट्री क्या है? दीवाने इंशा। अब ये है रॉयल कॉरेस्पॉन्डेंस, ठीक है, जो शाह की फैमिली है, शाह की जो नोबिलिटी है, उसको शाह के साथ जोड़ने का काम कौन करती है, कौन कौन सा डिपार्टमेंट करता है? दीवाने इंशा। The minister in charge of this department had draft royal proclamation and dispatches. जो एडिक्ट्स निकालता है शाह, जो रॉयल प्रोक्लेमेशन होती हैं, वो कौन हैंडल करता है? दीवाने इंशा। इनफैक्ट जो बहुत ही बिल्कुल बारीक सीक्रेट की बातें होती हैं शाह की, ठीक है, वो सारी जो है वो दीवाने इंशा के माध्यम से पहुंचती हैं। His duty was also to communicate with governors and other local executive officers. Government records too were in his charge. The other departments were sometimes reckoned as ministers Reckoned as ministers were दीवान काजा, दीवान बरीद। दीवान काजा मैंने आपको बताया ना, या काजा काजी कज़ात जो है वो क्या है, हेड ऑफ मतलब जो रिलीजियस जुडिशरी मान सकते हैं, क्योंकि काजी का काम होता है जजमेंट देना, है ना। और दूसरा है दीवान बरीद जो है वो आपका क्या हो गया, जो स्पाई डिपार्टमेंट है, जो एस्पियनाज डिपार्टमेंट है, उसका हेड। द चीफ काजी यानी कि काजी कज़ात was the head of the first, किसका, इसका दीवान काजी का हेड है चीफ काजी यानी काजी कज़ात। He had a, he had to supervise the administration of justice besides deciding cases, whether in the first instance or appeals from the courts of provincial qazis. तो जो काजी कज़ात है यानी जो चीफ काजी है दीवान काजा का हेड, वो प्रोविंशियल काजियों के ऊपर है, समझ रहे हैं, somewhat like high court supreme court वाला मामला है, जुडिशरी इनके हाथ में होती है, है ना। क्योंकि एक मुस्लिम शासन में, एक एक इस्लामिक स्टेट में जजमेंट जो है वो शरिया और शाह जो होता है, मतलब सुल्तान जो होता है, उनसे निकलती है। और और भी मतलब तरीके हैं, लेकिन शरिया और सुल्तान जो है वो आप मुख्य रख सकते हैं। तो शरिया वाला जो पार्ट है वो उलेमाओं के कंट्रोल में होता है, काजियों के कंट्रोल में होता है, ठीक है। बरीद ममलिक was the head of intelligence department, है ना। दीवान बरीद जो है वो डिपार्टमेंट क्या है, जहाँ पर दीवान वर्ड लगता है आपको तो वहाँ पर आप मान लीजिए कि वो डिपार्टमेंट की बात हो रही है, ठीक है। और जहाँ पर आमिर जुड़ जाए वर्ड तो वो मान लीजिए कि वो फिर उस डिपार्टमेंट के हेड का नाम है या पोस्ट का नाम है, ठीक। तो Barid e Mamalik was the head of intelligence department and it was his duty to report every important incident to the king. तो अब ये समझ रहे हैं सारे क्या हैं, ये ये सारे एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री की टर्मिनोलॉजीज हैं, किसकी, सूर डायनेस्टी की, और ये बहुत ही ज़्यादा से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सवाल इन्हीं पर तो बनते हैं। आगे देखिए, अब एडमिनिस्ट्रेटिव डिविजन्स देखते हैं क्या है। सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन देख लिया हमने, चार मंत्रालय और दो सब डिपार्टमेंट्स, उसके अलावा और भी छोटे मोटे बहुत सारे डिपार्टमेंट होते होंगे, ठीक है, लेकिन ये मुख्य थे हमारे पास। अब हम देखते हैं कि फर्दर जो है वो प्रोविंसेस कैसे बटे होते हैं। तो प्रोविंसेस को कहा जाता था सरकार, ठीक है, और सरकार के अंदर होते हैं परगने, परगनों के अंदर जो है वो क्या होते हैं, विलेजेस। तो नेक्स्ट आता है सरकार। The provinces were divided into sarkar और districts, right. Each sarkar had two important officers, chief Shikdar and chief Munshif, also called Shikdare Shikdaran और शिकदारे मुंसिफ रिस्पेक्टिवली। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, सरकार है सबसे ऊपर, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन में सरकार के जो दो मुख्य जो हैं वो ऑफिसर हैं, कौन कौन से, शिकदार ए शिकदारन और दूसरा है शिकदार ए मुंशिफ। मुंशी वर्ड से आप जानते ही समझ ही गए होंगे कि टैक्स कलेक्शन का काम होगा इसका, ठीक है। The former was head of सरकार, ठीक है, सरकार का हेड जो है वो कौन है? शिकदार शकदारन, ठीक है, ध्यान रखेंगे आप ये। किसी अन्य एडमिनिस्ट्रेशन में शिक जो है वो एक लोअर लेवल का क्या होता है, एक एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक, राइट, लेकिन यहाँ पर शिकदार टाइटल इस्तेमाल किया गया सरकार के हेड को। He had small contingent under his control, so army रखनी जरूरी होती है in order to maintain law and order. So law and order maintain करने का काम किसका होता है? शिकदार ए शिकदारन का। सो पुलिस का काम करता है ये, ठीक है। जुडिशरी का काम कौन करते हैं? काजी, प्रोविंशियल काजी। He was also he was also to supervise the work of the Shikdar of Pargana. सरकार के अंदर क्या होते हैं? परगने। परगने के अपने शिकदार हैं, सरकार के अपने शिकदार हैं, ठीक है। जो परगने के शिकदार हैं उनको, यानी कि इस तरह मान लीजिए कि जैसे एक डिस्ट्रिक्ट है, डिस्ट्रिक्ट के हेड है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, और उसके अंदर डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो जितनी भी तहसीलें हैं वहाँ बैठ रहे हैं एसडीएम। तो जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं वो एसडीएम के कामकाज पर ध्यान रखते हैं, वही सेम है बिल्कुल, ठीक है। द चीफ मुंशिफ, अब मुंशिफ का काम क्या होता है? Was charge of revenue collection and civil justice. Civil justice यानी कि ज़मीनी मामले निपटाना, क्योंकि रेवेन्यू कलेक्शन जो है वो कहाँ से हो रहा है? ज़मीनों से ही हो रहा है ना। और अगर आप रेवेन्यू कलेक्शन करना चाह रहे हैं, ठीक है, सिविल जस्टिस करना चाह रहे हैं, तो दैट मीन्स ज़मीन जो है वो नापी हुई होनी चाहिए, जो कि व्यवस्था यहाँ पर थी, right. He was primarily a जज। तो क्या है ये, कौन? शिकदार मुंशिफ जो है क्या है, एक जज है, ठीक है। He also supervise the work of Munshif of the Pargana. परगनों के मुंशिफ, सो शिकदार ए शिकदारन के अंडर परगना के शिकदार और शिकदार ए मुंशिफ के अंडर परगना के मुंशिफ, ठीक है, समझ गए, बिल्कुल बेसिक है। तो अब बात करते हैं परगनों की। परगनों में कौन कौन है? तो परगनों में दो तो आपको पता चल गए, एक परगने के शिकदार हैं, परगने के सरकार के अपने शिकदार और मुंशिफ हैं, परगने के अपने जो हैं वो शिकदार और मुंशिफ हैं, ठीक है। और हायरार्की आपको समझ आई गई कौन किसके अंडर है। ईच सरकार comprised of a number of parganas, each pargana head Shikdar a Munshif, या जिसको आमीन भी कहा जाता है। टैक्स कलेक्टर को क्या कहा जाता है? आमीन। ये तुर्की एडमिनिस्ट्रेशन से आ गया word. A treasurer and two clerks, one to maintain records in Hindi and other in Persian. ये बहुत बेहतरीन चीज़ है। क्या शेरशाह के समय दो भाषाओं में डॉक्यूमेंट होता था, मतलब जो भी कोर्ट का वर्क है? तो जी हाँ, एक बार पर्शियन में, एक बार हिंदी में, ठीक है। The Shikdar maintained some soldiers who were employed to maintain peace. So pargana में शिकदार जो है वो क्या काम कर रहा है? पुलिसिंग का काम कर रहा है, ठीक।
मुंशिफ की बात करें so Munshif supervise the land revenue and administration and collection of government dues. तो परगना लेवल पर शिकदार जो है वो पुलिस का काम कर रहा है और मुंशिफ जो है वो टैक्स कलेक्शन का। ध्यान रखना है, सवाल बनते हैं इन पे। He also tried and not just tax collection but also a civil जज की तरह भी काम कर रहा है, ठीक है। He also tried civil and revenue cases, समझ रहे हैं। देखिए उलेमा और काजी वगैरह जो है ना वो पर्सनल केसेस उन सबको हैंडल करते हैं, क्रिमिनल केसेस को हैंडल करते हैं, ठीक है। मुंशिफ जो है वो जमीन के मामले, किसी ने टैक्स नहीं दिया, ये नहीं दिया, वो इन सब चीज़ों को हैंडल करने का काम जो है वो मुंशिफ करते हैं, ठीक है। Civil and revenue cases and enjoyed the same status as Shiqdar, तो शिकदार के बराबर के ही हैं। सो ये बेसिकली कौन है, सिविल सर्वेंट्स हैं उस समय के, है ना, सूर एडमिनिस्ट्रेशन के सिविल सर्वेंट्स हैं ये, ठीक है। ये जो परगने लेवल के हैं, ये अब मान लीजिए कि ये जैसे present day state civil services हैं, और जो ऊपर सरकार लेवल के हैं वो मान लीजिए वो क्या बोलते हैं यूनियन सिविल सर्विसेज यानी इंडियन सिविल सर्विसेज के बराबर है, ias के बराबर है, ठीक है। द ट्रेजरर यानी कि Munshif was the next important officer. All collections were deposited, तो पहला शिकदार, दूसरा मुंशिफ। All collections were deposited with him and he maintained an account of the income and expenditure of pargana. तो सरकार का कौन ध्यान रख रहा है, शिकदारे मुंशिफ। परगना का कौन रख रहा है, मुंशिफ। मुंशिफ जो है वो हर एक परगने के अपने अपने मुंशिफ हैं और वो हिसाब जो है वो किसको देंगे, शिकदारे मुंशिफ को। तो ये हायरार्की आएगा, सब समझ ही गए होंगे, कोई डिफिकल्ट नहीं है। The two clerks were called karkuns. अब मुंशिफ के नीचे जो है वो दो क्लर्क हुआ करते हैं, ठीक है, और उनको क्या कहा जाता है, करकुन। बहुत इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी है भाई, बहुत ज्यादा। Persian was the language of court. Court की लैंग्वेज क्या थी, पर्शियन। देयरफॉर वन क्लर्क, दो करकुन थे, एक क्लर्क जो है वो पर्शियन में मेंटेन करता था डॉक्यूमेंट्स को, दूसरा हिंदी में। All records in Persian, while the majority of people had no knowledge of Persian, therefore the other clerk maintained duplicate records in Hindi. ठीक है, जहां पर बहुत घपला हुआ करता था, लेकिन ये घपले को कंट्रोल किया शेरशाह ने। आगे देखिए, A special feature of the administration of Sarkar and Pargana was that Sher Shah introduced a diarchy system of government as a preventive against rebellion. तो ये जो शिक और मुंशिफ है ये बेसिकली है क्या, ये एक डायर्कियल सिस्टम है। पहले क्या हुआ करता था, एक ही इक्तेदार को ये काम दे दिया जाता था कि यही इक्तेदार को ही संभालना है ये, लेकिन शेरशाह ये डायर्की लेकर आ गया। इससे हुआ क्या, शेरशाह ने कह रखा था कि शिकदार मुंशिफ पर ध्यान देगा, मुंशिफ शिकदार पर ध्यान देगा, कोई भी गड़बड़ ना करे। तो ये दोनों जो हैं वो एक दूसरे की चेक हुआ करते थे, इससे दोनों ही ठीक से काम करते थे। तो डायर्कियल सिस्टम जो है वो इनफैक्ट बहुत एफिशिएंट रहा, right. Rebellions generally occurred because, because control over local army and finance were vested in the same person. Therefore, Sher Shah appointed two persons of equal ranks, one in charge of military function, other of finance. इक्तेदार के पास मिलिट्री भी हुआ करती थी, इक्तेदार के पास टैक्स कलेक्शन का काम भी होता था, ठीक है। तो यहाँ पर दो पोस्ट कर दी, एक कर दिया शिकदार और एक कर दिया मुंशिफ। शिकदार के पास बोल दिया तुम्हारे पास पुलिस है, तुम्हें जो है वो पुलिस मतलब मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन संभालना है, और मुंशिफ को बोल दिया कि रेवेन्यू तुम संभालोगे और तुम दोनों एक दूसरे पर ध्यान देखोगे, कोई उल्टे काम ना करे। Both of them acted as check on the other. अब बात करें विलेज एडमिनिस्ट्रेशन की। अब village was lowest unit of administration, ठीक है, परगने के अंदर क्या है, विलेज है। Sher Shah initiated the policy of making the people of locality responsible for maintaining peace and security within their respective area. So village को जिम्मेदारी दी गई कि आपको अपने एरिया में पीस मेंटेन करना है, ठीक है, ताकि आपके आपको ऐसा ना लगे कि आपके ऊपर जो है वो, क्योंकि विलेज किसके हैं, मोस्टली हिंदुओं के हैं ना, ठीक है, मेजॉरिटी विलेजेस तो हिंदुओं के ही है ना, उसमें धीरे धीरे मुस्लिम पॉपुलेशन जुड़ रही है, तो हिंदुओं को ऐसा ना लगे कि मुस्लिम अफगानी जो है वो हम पर जोर ज़बरदस्ती कर रहे हैं, इसलिए विलेज लेवल पर कह दिया गया कि आप एडमिनिस्ट्रेशन, आप अपना पुलिसिंग का काम खुद निपटाओ, ठीक है। तो यहाँ पर गांव क्या करते थे, अपने में से ही जो है वो चुन लेते थे रात को पहरा देने, पहरेदार, ठीक है, जो जागते रहो कहते हुए घूमते हैं, पहरेदार अपने में से ही चुन लेते थे, ठीक। He accepted the time honoured custom of recognizing the autonomy of villages which were governed by their own panchayat. तो विलेज जो है वो किससे चल रही है, पंचायत से। तो इससे गांव लेवल के जो हिंदू लोग हैं वो खुश थे, ठीक है। देखिएगा, the panchayat were in charge of maintaining law and order. Panchayat अपनी खुद पुलिस थी, लेकिन केवल गांव के लेवल पर, और अपना खुद का जजमेंट वगैरह पंचायत दे रही थी। अगर मुस्लिम कम्युनिटी है तो फिर वो काजी के पास जा रहे हैं, लेकिन हिंदू कम्युनिटीज अपना पंचायत वाला सिस्टम चला रही हैं, ठीक है। He gave legal recognition to panchayat के पास लीगल रिकग्निशन बहुत इंपॉर्टेंट। पहली बार किस किस मतलब मुस्लिम शासक ने भारतीय पंचायत सिस्टम को लीगल रिकग्निशन दिया, तो Sher Shah Suri is your answer, right. Each panchayat was composed of elders of the village who looked after the interest of people and administered justice. तो हर विलेज वही जो पंचायत सिस्टम होता है, ठीक है, जो गांव के बूढ़े होते हैं, बुजुर्ग होते हैं, वो गांव का सिस्टम चलाते हैं कि गांव में डाकू घूम रहे हैं, गांव में कोई आदमखोर जानवर आ गया, गांव में बारिश नहीं हुई तो टैंक में पानी होना चाहिए इरिगेशन के लिए, ठीक है। उसके अलावा मंदिर की रख रखाव करना और गांव की जो है वो मतलब जातीय व्यवस्था को मेंटेन रखना, ये सारी चीज़ें जो है वो बुजुर्ग संभालते थे, ठीक। ऑनर किलिंग वगैरह करवाना। He maintained touch with villages through the village officials namely patwari and chowkidar.
दो विलेज ऑफिशियल हैं, पटवारी और चौकीदार। बहुत इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी, पटवारी जो है वो शब्द हमको मिल गया, पहली बार आपने देख लिया, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेशन में आ गया। सो विलेज लेवल पर रेवेन्यू ऑफिसर कौन था? सो शब्द आता है पटवारी। और विलेज लेवल पर मिलिट्री या मतलब पुलिस ऑफिशियल कौन था? तो जवाब आ गया चौकीदार। क्या ये दोनों सेंटर द्वारा अपॉइंटेड थे? तो जवाब है नहीं, पटवारी और चौकीदार दोनों गांव से अपॉइंट होते हैं, ठीक है। यही पटवारी जो है वो धीरे धीरे पोस्ट इनकी क्या बन गई, हेरिडिटरी, और जो आगे चल के समस्या बन गई, ठीक है। लेकिन शुरुआत करी यहाँ पर शेरशाह ने, पहले भी थी ये पोस्ट, लेकिन शेरशाह ने इसको दुरुस्त किया मामले को, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा रिफॉर्म्स ऑफ शेरशाह। अन्य रिफॉर्म्स क्या क्या हैं? सो ये अभी तक तो हमने देखा कि एडमिनिस्ट्रेशन को central as well as provincial administration देखा, प्रोविंस में भी हमने सरकार परगना विलेज एडमिनिस्ट्रेशन देखा, ठीक है। सरकार में दो इंपॉर्टेंट पोस्ट, मिलिट्री और क्या बोलते हैं रेवेन्यू। मिलिट्री कौन सी? शिकदारे शिकदारन। मिलिट्री और रेवेन्यू कौन सी? शिकदारे मुंशिफ। परगने में शिकदार और मुंशिफ, ग्राम में पटवारी और चौकीदार, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब लैंड रेवेन्यू सिस्टम देखते हैं। अब इतना बड़ा एम्पायर चलाने के लिए टैक्स कलेक्ट करना बहुत ज़रूरी है, और टैक्स जो है वो सही तरीके से कलेक्ट करने के लिए आपको जो है वो लैंड रेवेन्यू सिस्टम दुरुस्त रखना पड़ेगा। तो देखते हैं शेरशाह ने क्या रिफॉर्म्स किए। The most striking contribution of Sher Shah was revenue reforms. क्या है देखते हैं। His land revenue reforms were based on wise and humane principles and have unique importance in the administrative history of India. ठीक है, तो समझदार थे और ह्यूमेन थे, ये नहीं कि जैसे शेर शाह मोहम्मद बिन तुगलक ने टैक्स लगा रखा था बहुत बुरी तरीके से, ठीक है, उससे पहले अलाउद्दीन खिलजी और बलबन ने जो है वो बहुत ज़्यादा टैक्स ले ले रहे थे वो लोगों से, वैसा नहीं था, ठीक। The experience gained by him in his youth as the manager of his father's jagir had given him first hand knowledge of the land revenue problems and secrets of prosperity and stability of the state. कहाँ से पता था उसको? क्योंकि ससराम की जागीर बचपन से मैनेज करता आ रहा था वो, तो उसको एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में जानकारी थी, वेल लर्न था, ठीक है। So his land revenue reforms है तीन ऑब्जेक्टिव, तीन ऑब्जेक्टिव थे। पहला क्या है? To increase agricultural production, to increase revenue of the state and to improve condition of the cultivator. तो राज्य का भी भला हो और जनता का भी भला हो, ठीक है, जो पीजेंट्री है उसका भी भला हो, दोनों का भला करना चाह रहा था वो। आइए देखते हैं क्या किया उसके लिए। The cultivable land was measured, so land was measured, बहुत इंपॉर्टेंट, कल्टीवेबल लैंड को मेजर किया गया। सो भूमि मापन का काम शेरशाह ने भी करवाया है। According to uniform system, uniform system लेकर आया एक और पॉइंट कि सबको जो है वो बराबर सिस्टम में बांट दो, सबसे बराबरी से लिया जाए। लेकिन उसने लैंड को तीन हिस्से में बांटा, गुड बैड और आ, क्या बोलते हैं, गुड मिडल और बैड, जिसमें से बैड जो है वो थोड़ी सी बंजर भूमि, गुड हाईली प्रोडक्टिव जिसको सीता भूमि कहा जाती है, कहा जाता है, और मिडल जो है वो एवरेज भूमि, right. All cultivable land was divided into three class, good, middle and bad, and depending upon, मतलब कई सारी चीजें ना, मतलब गुड लैंड क्या होगा, जिसके आस पड़ोस में कोई नहर होगी, इरिगेशन के लिए जगह मिल जाएगी, राइट, उसकी पोजीशन अच्छी होगी, वाटर रिटेनिंग कैपेसिटी अच्छी होगी, फसल अच्छी लगती होगी वहाँ पर, तो ज़्यादा फर्टाइल है, ऑब्वियसली वो गुड है। फर्टिलिटी ज़्यादा होने के लिए कई सारे फैक्टर हो सकते हैं, ठीक। द एनुअल प्रोड्यूस पर बीघा, बीघा क्या होता है, sixty by sixty, sixty by sixty yard जो है वो एक बीघा है उस समय का, of land in case of, और एक यार्ड क्या होता है, एक गज, जिसको रफली तीन फुट के अराउंड होता है, ठीक है। लेकिन मैं आपको मेजरमेंट्स करवाऊंगा, ऑप्शनल में जाकर आएगा ये हमारे लिए, ठीक है, कि ये गज वगैरह, जिस तरह सिकंदरी गज की मेजरमेंट क्या है, ठीक है, उसके अलावा शेर शाह के गज की मेजरमेंट क्या है, और फिर अकबर के टाइम गज की मेजरमेंट क्या थी, अंग्रेजों के टाइम गज की मेजरमेंट क्या है, आज गज की मेजरमेंट क्या है, ठीक है, फारसियों के गज की मेजरमेंट क्या थी, तो ये हम ऑप्शनल में पढ़ेंगे इन पॉइंट्स को, ठीक। Now land in the case of each crop and each category was determined. कितना था? It was followed by determination of average produce per bigha of land as a whole including all three categories good, middle and bad in case of each crop. अब देखिए यहाँ पर हो क्या रहा है, कैसे माप रहा है वो मैं आपको समझाता हूँ, राइट। देखिएगा, सबसे पहले तो लैंड को उसने बांट दिया किसमें, गुड, मिडल और बैड में। अब देन एनुअल प्रोड्यूस पर बीघा, मान लीजिए कि सौ किलो जो है वो निकलता है पर bigha of a land in case of each crop and each category was determined. तो पर बीघा जो है वो निकाला गया कि कितना निकलता है, ठीक है। अब पर बीघा जो है हो सकता है मान लीजिए बैड में केवल सत्तर निकल रहा हो, ठीक है, मिडल में सत्तर निकल रहा हो, बैड में चालीस ही निकल रहा है, और सौ में जो है वो मान लीजिए सौ, मतलब एक सौ, सौ किलो मान लीजिए, है ना, एक क्विंटल जो है वो निकल रहा है किसमें से, पर बीघा गुड में से सत्तर किलो निकल रहा है मिडल में से, और बैड में से निकल रहा है चालीस। तो ये उसने हिसाब लगवा लिया कि गुड, मिडल और बैड में से एक बीघे में से पर क्रॉप, मतलब हर क्रॉप यानी चावल कितना निकल रहा है, ठीक है, गेहूं कितनी निकल रही है, जितनी भी क्रॉप जिस रीजन में लगती निकलती है वो उसने हिसाब निकलवा लिया। अब क्या किया, नेक्स्ट देखिए, it followed by determination of average produce per bigha of land as whole. ये मैंने कहा ना कि एज होल और फिर कैटेगरी वाइज भी और क्रॉप वाइज भी उसने हिसाब लगवा लिया, ठीक। One third of the produce was fixed as state share. अब इसमें से टैक्स उसने निकलवा लिया, जब उसने हिसाब लगाया कि इतना इतना निकलता है, अब उसने वन थर्ड फिक्स कर दिया कि एक तिहाई तो देना ही पड़ेगा। और शरिया के अकॉर्डिंग आप हाफ तक ले सकते हैं, अदरवाइज शरिया में जो है वो वन टेंथ है, लेकिन आप हाफ तक ले सकते हैं, तो उसने वन थर्ड रखा। The government revenue could be paid either in cash और काइंड, ठीक है। रेवेन्यू कितना कैसे दे सकते हैं आप, या तो कैश में या तो अनाज ही दे दें जाकर। But the farmer was former was preferred, cash देना जो है प्रेफर रखा गया। क्यों? क्योंकि मार्केट में जाकर जो है वो मंडियां लगती थी, मंडियों में जाकर अनाज बेचने का प्रावधान जो, मतलब अनाज बेचने की सुविधा जो है वो किसानों के पास थी, राइट। आगे देखिए, ईच कल्टीवेटर रिसीव्ड from the state a patta title deed specifying the state demand that is the revenue that was required to pay. अब लैंड मपवाने का फ़ायदा क्या है, ठीक है, लैंड मेजरमेंट कराने का फ़ायदा क्या है कि हर किसान को, हर ज़मींदार को पट्टा दे दिया गया कि इतना तो आपको पे करना ही पड़ेगा, किसी भी हालत में, सूखा आए ना आए, इतना आपको पे करना ही पड़ेगा, हमने हिसाब लगा लिया है। In return he was to sign a कबूलियत, ठीक है, कबूलियत पर साइन करना पड़ता था, डीड ऑफ अग्रीमेंट। अब वो इतना देना ही पड़ेगा टैक्स, वो क्या है, एक अग्रीमेंट था, उस अग्रीमेंट को कहा गया कबूलियत की कबूल करो कितना दोगे, indicating his assent to pay the amount of revenue mentioned. अब यहाँ पर शेरशाह ने देखिए, अब आप कहेंगे कि ये बेनेवोलेंट कैसे हो गया, उसने तो लिखवा लिया, अब किसी किसी साल सूखा पड़ गया तो किसान क्या करेगा, ठीक है। तो ऐसे में क्या किया शेरशाह ने कि लोन की व्यवस्था कर दी, ठीक है, बताऊंगा आगे आएगा वो भी, ठीक है। In addition to land revenue each cultivator had to pay two charges, जरीबन या कि सर्वेस फी एंड महासिलना यानी कि टैक्स कलेक्टर फी। दो चीज़ें क्या क्या, एक तो जिसने लैंड मापी है, ठीक है, उसको देना पड़ेगा जर, आ, क्या बोलते हैं, जरीबन को, सर्वे जो सर्वेयर आएगा उसको, और दूसरा जो है वो महासिलाना यानी कि जो टैक्स कलेक्ट करने आएगा वो भी, जो कि कितना है, ढाई परसेंट है। एडिशनल सेस ऑफ ढाई percent had to be paid in kind, ढाई परसेंट जो है वो एडिशनल सेस देना पड़ेगा वन थर्ड के अलावा, प्लस दो ये टैक्सेस भी देने पड़ेंगे, जरीबन और महासिलाना। बहुत इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी है रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन से जुड़ी हुई, शेरशाह से पूछी जा सकती है ये सवाल, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट देखिएगा, the grain thus collected was stored in state granaries and sold at cheap prices at the time of famine और नेचुरल कैलामिटी, ठीक है। तब क्या मतलब, क्या मतलब बना इस पॉइंट का, जो ग्रेन कलेक्ट करता था स्टेट उसको सस्ते दामों पर बेचता था। ये बेनेवोलेंट है इसका कि जब जब सूखा पड़ता था तब सस्ते दामों पर मार्केट में अनाज मिल जाता था, right. The most significant feature of his land revenue was that it eliminated intermediaries for the purpose of collection of revenue. क्योंकि पहले जो है वो जो जमींदार हुआ करते थे इक्तेदारी में, बीच में कई सारे जमींदार हुआ करते थे, उन जमींदारों को कई जगहों पर इक्ता भी दे दिया गया, तो वो क्या करते थे, वो बीच में टैक्स खाने का काम कर देते थे। ये उसने ख़त्म कर दिया यहाँ पर शेरशाह ने। शेरशाह ने पोस्ट ग्रामीण लेवल पर पटवारी, चौकीदार और फिर उसके ऊपर जो है वो मुंशिफ और शिकदार जो है वो बिठाए हुए उसने, और दोनों को एक दूसरे के साथ लगाया कि एक दूसरे की गलतियां हमें बताते रहना। और पता करने के लिए उसने क्या, उसने स्पाइज छोड़े हुए हैं, बरीद छोड़े हुए हैं, दीवाने बरीद डिपार्टमेंट बना रखा है, ठीक है, कि कौन कोई गड़बड़ तो नहीं कर रहा।
तो अलाउद्दीन से सीखा उसने, एक अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर सीखता है अपने प्रीडिसेसर से, ठीक है, अपने हिस्ट्री से सीखता है। हम इसलिए हिस्ट्री इसीलिए पढ़ रहे हैं ताकि हम इतिहास से सीखें एक अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर बनने के लिए। The government established direct contact with cultivators, ठीक है, मीडिएटर्स को कैसे हटाया? गवर्नमेंट डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में, क्योंकि मुंशिफ अगर आ रहा है, मतलब मुंशिफ को अगर आपको टैक्स देना है तो वो डायरेक्ट गवर्नमेंट ऑफिशियल है, और मुंशिफ जो है वो सीधा ऊपर किसको देगा? शिकदार मुंशिफ को, और शिकदार मुंशिफ जो है फिर वो मतलब दीवाने वजारत तक पहुंचाएगा tax. This is why his land revenue system has been called Ryotwari. अब देखिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये रायतवाड़ी टर्मिनोलॉजी कहाँ से निकली है? तो आप जवाब देंगे Sher Shah Suri के रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन से। क्यों? क्योंकि रायतवाड़ी का मतलब क्या होता है कि जो रायत होता है, जो किसान होता है, उससे डायरेक्ट टैक्स वसूलना, और यही कर रहा था शेरशाह कि सेंटर जो है वो किसान से डायरेक्ट टैक्स वसूल रहा है और किसान को पता भी नहीं चल रहा है कि सेंटर इतने नज़दीक आकर उससे टैक्स वसूल रहा है, मतलब इतना स्मूथ सिस्टम चल रहा है, ठीक है। और सिस्टम ऑफ कल्टीवेटर्स और ryots. Sher Shah gave clear instruction that leniency was to be shown at time of assessment but not at the time of collection. उसने कहा कि जब पट्टा दिया जा रहा होगा ना तुम्हें, जब कबूलियत लिखवाई जा रही होगी, तब अगर तुम्हें ऐसा लग रहा है कि नहीं दिया जाएगा तो लीनियंट हो जाएंगे हम थोड़ा बहुत, लेकिन एक बार साइन कर दिया आपने, एक बार अंगूठा लगवा दिया, उसके बाद जब वसूलने की बारी आएगी तो फिर कोड़े मारकर वसूलेंगे, ठीक है। तो एक सॉफ्ट टच और एक टफ टच जो है वो एडमिनिस्ट्रेटर को देना बहुत ज़रूरी है ताकि सुचारू रूप से चलता रहे टैक्स कलेक्शन, ठीक है। He also posed passed orders that while the army was, हाँ एक ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आर्मी जब किसी, अब जब मान लीजिए पचास हज़ार, सत्तर हज़ार, एक लाख आदमी गुजर रहे हैं, उसके साथ उनके कारवां गुजर रहे हैं और ट्रेडर्स गुजर रहे हैं, तो मतलब बहुत बड़ी संख्या में जो है वो जो सेना गुजरती है तो तहस नहस कर देती है जहाँ से वो गुजरती है। तो कहा गया इसने क्या किया कि सड़क से जाएंगे सारे, ठीक है, और खेतों को कोई बर्बाद नहीं करेगा, राइट, और खेतों को कोई बर्बाद नहीं करेगा, सड़क से जाएंगे सारे, इसके लिए उसने हाईवेज भी बनवाए, ठीक है। He also passed orders while the army was on the move, it was not to destroy the crops of the peasants, ठीक है, दरख्त को कोई, पेड़ों को कोई नहीं काटेगा और फसल को कोई खराब नहीं करेगा। Loans were advanced to the peasants in case of damage to the crops caused by soldiers, drought and natural calamities, ठीक है, लोन्स देने की व्यवस्था थी। The defects of revenue system, revenue system में डिफेक्ट भी हैं, देखते हैं क्या क्या हैं। पहला है the share of government was fix. पहली बात तो शेयर ऑफ गवर्नमेंट फिक्स है। अब मान लीजिए कभी सूखा आ गया और अगर किसान ना दे सके तो किसान के पीछे पड़ जाते हैं, ठीक है, मुंशिफ।
Of the average produce of three kinds of land with good, middle और बैड। देखिए शेयर ऑफ प्रोड्यूस जो है वो वन थर्ड था, लेकिन वो एवरेज पर था। लैंड है तीन तरह की, गुड, बैड और मिडल, है ना, गुड, मिडल और बैड। तो ऑब्वियसली गुड में से तो गुड तो अपना शेयर निकाल ही देगा, गुड लैंड तो निकाल ही देगा, लेकिन मिडल और बैड पर जो है वो प्रेशर बढ़ जाएगा। तो मान लीजिए कोई एक ऐसा किसान है जिसकी बैड भूमि ज़्यादा है तो उसका प्रोडक्शन that means कम है, तो उसके लिए मुश्किल हो जाता है टैक्स निकालना, ठीक है। The result was that good land was under under charged while the bad was over charged. Bad land से ज़्यादा जो है वो निकल रहा था क्या, अनाज, ठीक है, मतलब टैक्स ज़्यादा जो है वो बैड लैंड से आ रहा था। The state demand of one third of the produce together with fees of surveyors and collectors and the additional fees of 2.5 was fairly high. One third तो वैसे ले रहा है, उसके बाद सर्वेयर्स और कलेक्टर्स ले रहे हैं टैक्स, और ढाई परसेंट एडिशनल देना पड़ रहा है, ये बहुत ज़्यादा था, ठीक है। Next the annual settlement cause, तो ये ध्यान रखना है आपको, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये वाला, ठीक है। इसको बेशक आप भूल भी जाओ, इस पॉइंट को आप कभी नहीं भूल सकते, ठीक है, ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। Now the annual settlement caused inconvenience. अब एनुअल सेटलमेंट था, साल का पहले ही जो है वो कबूलियत में लिखवा लिया जाता था कि इतना देना है आपको, और बाद में ना दे सके तो फिर कोड़े पड़ते थे। The cultivators and also to state officials, the statement of cash value of share of government depend upon correct information, proper inquiry and prompt reporting to the instruction from central government. अब देखिए ये एनुअल सेटलमेंट वाला सिस्टम क्यों करवाया होगा शेरशाह ने, क्यों? क्योंकि जो विलेज लेवल है उससे मान लीजिए उसने निकलवा लिया कि एक हज़ार रुपये, फॉर एग्जाम्पल एक हज़ार रुपये एक विलेज से आएगा, है ना, और एक हज़ार रुपये अगर एक विलेज से आ रहा है, और अगर मान लीजिए सौ विलेज हैं तो एक परगने में अगर सौ विलेज हैं तो उसके एक परगने से उसको हंड्रेड थाउजेंड यानी एक लाख आ रहा है। और अगर एक सरकार में सौ परगने हैं तो एक सरकार में अगर दस परगने हैं तो उसको कितना आ रहा है, एक सरकार से एक मिलियन जो है वो मतलब रेवेन्यू निकल रहा है उसे, ठीक है। तो ये उसका अंदाजा है, ठीक है। लेकिन अगर और इस अंदाजे पे उसने आगे आर्मी का खर्चा कर दिया, इस अंदाजे पे उसने आगे सड़क बनाने का, टैंक्स बनाने का, इरिगेशन बनाने का, घोड़े खरीदने का खर्चा उसने कर दिया, ट्रेजरी में से पैसा निकाल दिया कि अगले साल इतना तो आएगा ही, लेकिन अगले साल इतना नहीं आया, ठीक है। मान लीजिए अगले साल जो है वो आधा ही आया, फाइव हंड्रेड थाउजेंड आया, तो अब तो प्रेशर कहाँ पर आया, उसकी ट्रेजरी पर पड़ गया ना। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या थी कि जो लैंड एनुअल सेटलमेंट जो फिक्स थी ना, उसकी वजह से जो वो बजट तैयार करता था वो बजट में गड़बड़ी आती रहती थी बहुत, ठीक है। The settlement of cash value of the share of government depend on the correct information. और देखिए ये जो अंदाजा है ये करेक्ट इंफॉर्मेशन पे बेस्ड है। मान लीजिए अंदाजा लगाया इतना, लेकिन ये करेक्ट नहीं था, निकला सात लाख, और एक मिलियन यानी दस लाख के ऊपर जो है वो एस्टिमेट लगा दिया, बजट बना दिया आगे, तो यहाँ पर हो जाती है गलती। तो करेक्ट इंफॉर्मेशन, प्रॉपर इंक्वायरी, इसीलिए कलेक्टर्स और जो लैंड मेजर करने वाले हैं उनको पैसा देना पड़ता था, क्योंकि वो प्रॉपर ट्रेंड व्यक्ति अपॉइंट करे जाते थे, ठीक है। इसीलिए और इसीलिए किसानों को, पीजेंट्स को टैक्स में टैक्स उनको भी देना पड़ता था, क्योंकि वहां पर प्रॉपर ट्रेंड व्यक्ति अपॉइंट किया जाता था, तो बिल्कुल ठीक से जो है वो एस्टिमेट तैयार करके दे, ठीक है। Proper inquiry and prompt reporting to the instruction from the central government. आगे देखते हैं। Such a procedure was not quite dependable. It was likely to hold up the work of collection and cause great inconvenience to the collectors and cultivator. ये थियोरेटिकली तो अच्छा लगता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है ना कि सभी स्किल्ड हों, ठीक है। अंदाजे में गलती हो जाती है और स्लो हो जाता है इससे प्रोसीजर। और कल्टीवेटर कई बार मना कर दे कि मैं क्यों दूं, एक साल पहले तो नापा था आपने, इस साल आप फिर से नाप रहे हैं, हर साल आप नापने के ही पैसे लेते रहेंगे, तो ये कंप्लेंट भी कल्टीवेटर की रहती थी, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं आर्मी की। Sher Shah had a large and well equipped army. अब इतना पैसा वो टैक्स क्यों इकट्ठा कर रहा था? आर्मी को इक्विप करने के चक्कर में, ठीक है। सेम काम जो है वो अलाउद्दीन ने भी किया था, आर्मी को इक्विप करने के चक्कर में इतना टैक्स वो इकट्ठा कर रहा था, ठीक है। Afghans necessarily had predominance while troops of other nationalities were there, right? So Afghan सेना में अफगानी ज़्यादा थे, लेकिन तुर्की, राजपूत ये सब भी हुआ करते थे, ठीक। Sher Shah realized the importance of an efficient army. He therefore took personal interest in the recruitment of troops and fixing the salaries of individual soldiers. Sher Shah established a permanent standing army. बहुत important. Sher Shah established a permanent standing army, but permanent standing army तो हमें अलाउद्दीन के समय से ही नजर आ रही, right? He revived the Alauddin Khilji, Alauddin Khilji की प्रैक्टिसेस को रिवाइव किया, दाग चेहरे हुलिये की, of the branding horses to prevent corruption in the cavalry. He also maintained descriptive roles, right? हुलिया आ गया ना, चेहरा और हुलिया, of troopers so that no one could send a proxy at time of military, है ना। हुलिया रखने से क्या होता है कि प्रॉक्सी ना लगा सके कोई, कि सैलरी तो ले रहे हो तो मैं एक मतलब प्रॉपर कैवलरी मैन की, लेकिन अपनी जगह किसी टट्टू को भेज रहे हो, है ना। जो दाग ब्रांडिंग का यही मतलब है ना कि प्रॉपर अच्छी क्वालिटी के घोड़े जो है वो युद्ध में आए, ठीक। Corruption was checked to a great extent. Corruption को चेक करने के लिए पहले तो वो डायर्कियल सिस्टम प्लस दीवाने बरीद, ठीक है, एस्पियोनाज एस एस्पियोनाज का सिस्टम, ठीक है, स्पाइस छोड़े हुए हैं हर जगह। ये स्पाइस छोड़ने वाला काम बलबन ने शुरू कर रखा था। He maintained strong discipline in the army and inflicted harsh punishment on those who violated the rules of conduct. Promotion of troops depend on their merit. The army, so promotion जो है वो lineage पर नहीं, merit पर। The army of Sher Shah was principally organized under four heads: cavalry, infantry, artillery और elephants. ठीक है, चार तरह के जो है वो सेना में से थे। कैवलरी क्या है? हॉर्समैन।
was most important obviously. उसके बाद इन्फेंट्री फुट सोल्जर्स के बाद मस्केट्स थी, बंदूकें आ गई थी इन्फेंट्री के पास, और उसके अलावा लार्ज आर्टिलरी, बहुत बड़े लेवल पर आर्टिलरी। तो ये टैक्स, इतना सारा टैक्स जो है वो कहाँ इन्वेस्ट किया? बंगाल को कैप्चर किया, और पैसा शेरशाह ने कहाँ इन्वेस्ट किया? आर्मी को सुदृढ़ किया उसने, उसने अपनी आर्मी को स्ट्रांग बनाया। उसको पता था कि एक स्ट्रांग वेल डिसिप्लिन्ड आर्मी के जोर पर ही मेरा एम्पायर टिका रहेगा, ठीक है। शेरशाह हैड फिफ्टी थाउजेंड कैवलरी, पचास हज़ार घोड़ों की सेना, पच्चीस हज़ार इन्फेंट्री, तो कैवलरी ज़्यादा इन्फेंट्री कम है, देख रहे हैं आप। फाइव थाउजेंड वॉर एलिफेंट्स और आर्टिलरी थी, बहुत बड़ी संख्या आर्टिलरी की। बिसाइड्स दीज वर कंटिजेंट्स, तो इस पर मैं ज़्यादा फोकस, ज़्यादा प्रेशर क्यों नहीं डाल रहा हूँ, समझा क्यों नहीं रहा हूँ, क्योंकि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स नहीं है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वहाँ पर मैं डिटेल में बता रहा हूँ आपको। Besides these there were contingents of troops. हाँ, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जैसे कि शेर शाह ने छोटी छोटी छावनियाँ बनाई हुई थी, कंटेन क्या बोलते हैं इनको, कैंटोनमेंट जोन बनाए हुए थे, जहाँ पर उसने ट्रूप्स को रिक्रूट कर रखा था कि जब ज़रूरत पड़े तो वहाँ से ट्रूप्स आ जाएं। तो इस तरह के 47 इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक प्लेसेस पर उसने ट्रूप्स को प्लेस करा हुआ था, ठीक है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसके बारे में। ईच ऑफ, और इनको कहा जाता था क्या, फौज, वाज इन चार्ज ऑफ फौजदार, ठीक है। तो यहाँ से फौज वर्ड जो है वो हमें यूज होता हुआ नजर आता है। फौज किसे कहा जा रहा है? फौज इन इन छोटी छोटी बटालियंस, इन छोटे छोटे कंटिजेंट्स को कहा जा रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब जस्टिस, जुआस्टिस लिखा हुआ है यहाँ पर, जस्टिस होना चाहिए, ठीक है। जस्टिस का एडमिनिस्ट्रेशन देखते हैं कौन था। तो मैंने आपको कहा ही सिविल मामले को मुंशिफ हैंडल कर रहा है, ठीक है, और अन्य पर्सनल मामलों को वो सब जो है वो काजी हैंडल कर रहे हैं, क्रिमिनल मामलों को काजी हैंडल कर रहे हैं, और जो एक्सट्रीम मामला चला जाता है वो सुल्तान तक भी पहुंच जाता है, ठीक है। प्रोविंसेस के बीच में झगड़ा हो गया वो सुल्तान तक चला जाता है। Sher Shah was adorned with jewels of justice and he often remarked, justice is the most important ex excellence of religious right and it is approved by the king of the infidels and the faithful. ठीक है, तो बेसिकली कहने का मतलब क्या है यहाँ पर कि जस्टिस जो है वो इनफिडल्स का भी, काफिरों का भी है और मुसलमानों का भी है, और जस्टिस देना सबका ही काम है, ठीक है, और जस्टिस होना चाहिए। तो ये जो जस्टिस वाला फंडा है तो बलबन से शुरू हो रखा है, ताकि जनता में जनता में एक भरोसे की भावना है, कॉन्फिडेंस की भावना है अपने सुल्तान के प्रति। He did not spare even his near relatives तक को स्पेयर नहीं किया, वही सेम बलबन ने किया, वही सेम अलाउद्दीन ने किया, वही मोहम्मद बिन तुगलक ने किया। फिरोज शाह इसमें थोड़ा हल्का पड़ गया, फिरोज शाह ने थोड़ा लीनियंसी बरती, ठीक है। इब्राहिम ने जानबूझकर तंग किया अपनी नोबिलिटी को। विलेज पंचायत की बात करें तो village panchayat was empowered to administer justice in villages. तो मैंने आपको बताया यहाँ पर चौकीदार और पटवारी, चौकीदार और दूसरा जो है वो पंचायत जो है वो क्या करते हैं, विलेज एडमिनिस्ट्रेशन का काम और विलेज जस्टिस डिस्पेंशन का काम। इन द परगना, परगना में कौन है? परगना में मुंशिफ हैं और दूसरी साइड कौन है? शिकदार हैं। मुंशिफ सिविल मामले निपटा रहे हैं, शिकदार जो है फौजदारी मामले निपटा रहे हैं। Parganas were munsifs and in the sarkars जो है वो चीफ मुंशिफ। सरकार में क्या है? ठीक है, तो शिकदार मुंशिफ है सरकार में, शिकदार मुंशिफ और शिकदार शिकदारन, ठीक है, चीफ मुंशिफ। तो ये हम पढ़ लिया हमने, ठीक है। They administered civil and revenue cases while Shikdar and his chief in the sarkar dealt with criminal cases. So मुंशिफ और शिकदार मुंशिफ क्या कर रहा है? सिविल मामले, और फौजदारी यानी क्रिमिनल मामले, यानी किसी ने किसी का सर फोड़ दिया, किसी ने किसी को मार दिया, ये सब जो है वो कौन कर रहा है? शिकदारे शिकदारन, या नीचे परगने लेवल पर शिकदार, ठीक है, गांव के लेवल पर चौकीदार और पंचायत कर रही, ठीक। In addition there were courts of Qazi, उसके अलावा काजी के कोर्ट्स थे पर्सनल मामले निपटाने के लिए, जो मुस्लिम पर्सनल लॉज होते हैं, ठीक है। एंड मीर अदल बहुत important, culminating in the highest courts of chief Qazi. तो काजी या कजात है ऊपर सबसे, उसके नीचे जो है वो काजी और उलेमाओं की पूरी फौज भी। एक तो ये जस्टिस डिपार्टमेंट का ये भी हिस्सा है, राइट, ये तो है ही, खैर मुस्लिम एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा है ही ये, ये मुस्लिम सोसाइटी का हिस्सा इन जनरल है ही। All higher officers and courts had fully authority, full authority to hear appeals against the decisions arrived at by their junior. So जैसे subordinate court, high court, supreme court जाता है ना, इस तरह शेरशाह के ग्राम लेवल जो मामला नहीं निपटा वो परगने पे आ सकता है, परगने में जो नहीं निपट, निपटा वो सरकार में जाएगा, सरकार में जो नहीं निपटा वो सेंटर में आ सकता है मामला, ठीक है। Above all was situated the in the king's court, ठीक है, ये जो काजी वगैरह हैं ये किंग के कोर्ट में बैठते हैं, ठीक है। The criminal law of the time was very hard and punishment were severe, ठीक है। हनाफी, हनाफी जो सुन्नी सेक्ट है उनका जो शरीयत है वो बहुत खतरनाक है, ठीक है। तो और मतलब म्यूटिलेशन वाला है उनका, जैसे जिना के लिए पत्थर मार मार के जो है वो हत्या कर दी जाती है, हाथ पैर काट देना, जबान काट देना, ये सारी चीज़ें जो मतलब एक तो ये कि टिट फॉर टैट, अगर मान लीजिए किसी ने जो है वो किसी का सर फोड़ा है तो बदले में भी अब सर ही फोड़ा जाएगा, किसी ने किसी की आंख फोड़ी है बदले में भी आंख ही फोड़ी जाएगी। सीवियर पनिशमेंट थी बहुत ज़्यादा, ठीक है। The object of punishment was not to reform but to set an example so that others may not do the same. So आंख के बदले आंख था, ना कि रिफॉर्म्स लाना, ठीक है। और आंख के बदले आंख की वजह से क्या है कि बाकी लोगों में क्या है, दहशत फैले उस चीज़ की कि जो जैसा करेगा वो वैसा भरेगा, ये वाला फंडा था, ठीक है। अब रोड और सराय के लिए क्या किया देखिए इसने। अब इतना पैसा है, इतनी आर्मी है, आर्मी को जंगलों से और खेतों से जाने से मना कर दिया तो सड़कों से भेजेगा आर्मी को, तो उसने सड़कें बनाई। अब इतना बड़ा एडमिनिस्ट्रेशन उसको चलाना है, दुरुस्त रखना है, तो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम को भी डेवलप करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको डिपार्टमेंट समझने पड़ेंगे, ठीक है।
Spies, police department, tax collection, उसके अलावा आर्मी का, ठीक है, जस्टिस डिपार्टमेंट, और अब ट्रांसपोर्टेशन को डेवलप कर रहा है। तो एज एन एडमिनिस्ट्रेटर आप जिस भी जिले में बैठते हैं इन सब मैटर्स को ध्यान में रखना पड़ता है आपको। हिस्ट्री पढ़ने का ये मतलब है कि आपको बताया जा रहा है कि एज एन एडमिनिस्ट्रेटर जब आप बैठेंगे तो आप ये सब मामले आपके सामने होंगे। ट्रांसपोर्टेशन, आपको अपने शहर का ट्रैफिक मैनेज करना पड़ेगा, ठीक है, मतलब जो ट्रैफिक पुलिस है उसके साथ ऑब्वियसली जुड़कर आपको अपने शहर में लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने की जिम्मेदारी एक एडमिनिस्ट्रेटर के हाथ में होती है, ठीक। For the purpose of imperial defence and for the convenience of the people, Sher Shah connected the important places of the kingdom by a chain of excellent roads. So defense as well as offense as well as for the matter of convenience, सारे इंपॉर्टेंट शहर उसने जोड़ दिए। कैसे? काबुल से लेकर बंगाल तक जोड़ दिया उसने बेसिकली, ठीक है। He built 4 national highways, जिसमें से GT road, Grand Trunk Road या जिसको शेर शाह सूरी मार्ग कहा जाता है, वो सबसे प्रोमिनेंट है, जिसको पुराने समय में कहा जाता था क्या? Uttarapath. Grand Trunk Road from Sonargaon in Bengal to river Indus in west, right, Sindh तक जाता है, जिसको कहा जाता है ग्रैंड ट्रंक रोड। देखिए यहाँ पर बंगाल से लेकर सिंध तक कनेक्ट करता है। और प्रेजेंट डे आप ये मान के चलिए कि लाहौर, अमृतसर, जालंधर, लुधियाना, अंबाला, पानीपत, दिल्ली, दिल्ली के बाद आगरा के रास्ते लखनऊ, पटना और फिर बंगाल तक को कनेक्ट करता है, सारे इंपॉर्टेंट शहरों को नॉर्थ इंडिया के, ठीक है। ये है देखिए काबुल, इस, इस मैप में देखिए काबुल, इस्लामाबाद, लाहौर, दिल्ली, ये तो प्रेजेंट डे के हिसाब से ना, उस समय लाहौर, दिल्ली, इलाहाबाद, बनारस, पटना, मुर्शिदाबाद, ये सारे जो हैं वो इंपॉर्टेंट शहरों को कनेक्ट करता है, ठीक है। उसके अलावा फ्रॉम आगरा टू मांडू, ये आगरा है, ठीक है, यहाँ पर देखिएगा दिल्ली के नीचे आगरा है और मांडू जो है वो इधर है, ठीक है। उसके अलावा फ्रॉम आगरा टू जोधपुर, आगरा से जोधपुर के लिए, राइट। उसके अलावा फ्रॉम लाहौर टू मुल्तान, लाहौर से मुल्तान के लिए हाईवे। तो जितने भी इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं उनके लिए हाईवेज डेवलप किए उसने, प्रॉपर चौड़े चौड़े हाईवेज, ठीक है। और ये जो मेन हाईवे है ये तो आज तक मौजूद है और अन्य हाईवेज भी ऑलमोस्ट आज तक मौजूद हैं, ठीक है। अलॉन्ग द रोड्स, अब रोड्स के रोड्स के साथ साथ जो है वो सराय बनाई गई। सराय क्या होता है? रेस्ट हाउसेज होते हैं, मतलब रीजनेबल दामों पर आपको रहने को, रेस्ट करने को जगह मिल जाती है। Along the roads were constructed not less than 1700 sarais for the convenience of travellers. Separate arrangements were made for Hindus and Muslim, दोनों के लिए, हिंदूज और मुस्लिम्स के लिए अलग अलग अरेंजमेंट्स थी सराय की।
शेड ट्रीज बनाए गए, were planted on both side of the roads. उसके अलावा sarai provided suitable accommodation, cooking facility, drinking water. तो सराय जो है वो अच्छी एक रहने की सेफ जगह प्रोवाइड करती थी। Sarai also served as purpose of, अच्छा सराय जो है वो डाक चौकियों का काम भी करते थे। सराय जो है पोस्टल सिस्टम का भी काम करते थे। तो पोस्टल सिस्टम भी Sher Shah Suri के समय में डेवलप है, ठीक है। डाक चौकियाँ, डाक चौकी, तो आप मुझे बताएंगे शुरू कहाँ से हुआ है डाक चौकी का सिस्टम, किस कमेंट में बताएंगे, जवाब देंगे किस आ, मतलब दिल्ली सुल्तान सुल्तान ने डाक चौकी वाला सिस्टम इनिशिएट किया है, जिसको Sher Shah Suri ने आगे यूज किया और मॉडिफाई किया, राइट। एट ईच, अब देखिए है क्या, अब लाहौर से काबुल से लेकर हर जगह जो है क्या है, बीच बीच में छोटी छोटी जो है वो डाक चौकियां हैं या सराय हैं, ठीक है। अब मान लीजिए कि ढाका से दिल्ली मैसेज भेजना है, तो क्या है, कैसे भेजा जाएगा कि एक डाक चौकी से दूसरी डाक चौकी तक जो है वो, मतलब मान लीजिए यहाँ से घोड़े से या रनर्स होते हैं दौड़कर पहुंचा देते हैं तो, लेकिन घोड़ों का यूज किया जाता है, ठीक है। तो एक डाक चौकी से दूसरी डाक चौकी तक एक घोड़ा ले जाया गया, वो घोड़ा थक गया, ठीक है, तो जो मैसेंजर है वो दूसरे घोड़े पर बैठ गया, तो उसने एक डाक चौकी से दूसरी डाक चौकी तक जब तक घोड़ा थक ना जाए, ठीक है, अगली डाक चौकी तक ले गया वो, फिर घोड़ा वहां पर चेंज कर लिया, तो घोड़े बदलते रहते थे। इस हिसाब से मतलब जो ये जर्नी, अगर मान लीजिए बंगाल से दिल्ली मैसेज अगर चार दिन में पहुंच रहा है, वो एक या डेढ़ दिन में पहुंच जाता था, ठीक है। तो ये एफिशिएंसी बढ़ी इससे, इसकी कम्युनिकेशन की। बट स्टिल ये बहुत प्रिमिटिव है अभी भी, है ना, प्रेजेंट डे के हिसाब से तो प्रिमिटिव है ना, कि यहाँ पर भेजा नहीं उससे पहले पता चल जाता है सामने वाले को कि क्या भेजा जा रहा है, है ना, टाइपिंग लिखा जाता है कि टाइप हो रहा है। At each sarais were stationed two horsemen to carry the royal mail in the up and down, ठीक है, दो घोड़े हुआ करते थे ताकि हर एक सराय पर चेंज करने को जो है वो घोड़ा मिल जाए वहां पर, ठीक है। अब नेक्स्ट आ गया एस्पियनाज या इंटेलिजेंस का डिपार्टमेंट, है ना, स्पाइज भी होना जरूरी है। As mentioned above the sarais served at डाक चौकी। सो इन डाक चौकियों से मैसेजेस कौन ले जाते हैं, ये बरीद ही तो ले जाते हैं, ठीक है। Sher Shah appointed an officer known as दरोगा ए दाग चौकी, डाक चौकी, ठीक है, डाक चौकियों पे दरोगे बैठते हैं। The head of intelligence department, मतलब छोटे लेवल पर, ठीक है, अदरवाइज हेड ऑफ मतलब इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट तो क्या है, दीवाने बरीद है, राइट, वहां पर जो हेड बनता है, सेंटर में जो बैठता है, ये प्रोविंशियल लेवल के हो गए। News writers and news carriers were employed by him to furnish important happenings in every part of his empire. Her province की हर कोर्ट में न्यूज राइटर बैठे थे और सारी खबर जो है वो उस तक पहुंचती थी, ठीक है।
सो वो वेल इन्फॉर्म्ड रहता था कि क्या कहाँ क्या हो रहा है, ठीक है। न्यूज रनर्स दौड़ कर जो है वो पहुंचाते हैं जो, right. And spies were posted in all important towns to collect and transmit to the court important information. Much success of Sher Shah's administration was due to efficient spy system, ठीक है। ये जो एफिशिएंट स्पाई सिस्टम है ना, बरीद वाला जो सिस्टम है, ठीक है, ये डाक चौकी वाला सिस्टम है, इस वजह से काफ़ी एफिशिएंट रहता था। उसको पता रहता था, भले ही एक या डेढ़ दिन बाद पता चले, लेकिन उसको पता चल जाता था कि उसके मतलब कौन सा क्या बोलते हैं उसका ऑफिशियल क्या सोच रहा है, क्या कर रहा है, राइट। तो उसके स्पाइस जो है वो बहुत एफिशिएंट है। तो ये स्पाई वाला सिस्टम कहाँ से रिफाइन होता हुआ है? बलबन से, ठीक है। आगे देखिए, करेंसी में क्या रिफॉर्म लाया गया। रुपया जो है वो पहली बार इश्यू हुआ एज अ करेंसी इंडिया में। उससे पहले दिनार चल रहे थे, जित्तल तंके चल रहे थे। रुपया पहली बार जो है वो शुरू किया किसने? रुपया संस्कृत वर्ड है फॉर अ सिल्वर कॉइन, ठीक है। An outstanding achievement of Sher Shah was in field of currency reform. देखिए क्या, on his occasion, on this occasion, ठीक है, he found the currency system was on, अच्छा हिज ही होगा, ठीक है, जब वो नॉट uh, ओकेजन में एक्सेशन को ओकेजन पढ़ रहा हूँ, on his accession he found the currency system was particularly broken. क्यों? टंका जित्तल वाले सिस्टम उससे पहले मोहम्मद बिन तुगलक ने जो है वो मतलब जो आ, क्या बोलते हैं एक्सपेरिमेंट किया था टोकन करेंसी का, उससे थोड़ी हालत खराब चल रही थी अभी तक, ठीक है। Coins of all previous range were allowed to circulate calculate as a legal tender. तुगलकों के, खलजियों के सिक्के अभी तक चल रहे हैं, ठीक है। उसके बाद मुगल्स अपने साथ सिक्के लेके आए, ये अपने मतलब बहुत मिक्स बैग हो गया सिस्टम। तो करेंसी जो है पूरे एम्पायर में सिमिलर रहनी चाहिए, सेम रहनी चाहिए, तो चलता है काम, ठीक है। इकोनॉमी तब सेंट्रलाइज्ड होती है, ठीक है, सिमिलर करेंसी से ही इकोनॉमी सेंट्रलाइज्ड होगी, ठीक है। He sought to remove his this confusion by abolishing all old currency and by issuing new coins, gold, silver and copper, and fix the standard. उसने सारे पुराने दिल्ली सल्तनतों के सिक्के सब बंद कराए। उसने कहा कि मैं नया सिस्टम डाल रहा हूं, तो उसने गोल्ड, सिल्वर और कॉपर कॉइन लेकर आया और रुपया रख दिया नया करेंसी का नाम। The silver rupee and the copper dam, copper जो है वो उनको कहा जाता है दाम और सिल्वर को कहा जाता है रूपी। सिल्वर जो है वो मैंने बोला ना, सिल्वर सिक्के को कहा जाता है रुपया और कॉपर के सिक्के को कहा जाता है दाम। तो कई बार आप पूछते हैं ना कि इस चीज़ का क्या दाम है, तो वो बेसिकली आप पूछ रहे होते हैं कितने कॉपर के सिक्के देने पड़ेंगे, ठीक है, यहाँ से निकला है वो दाम वाला वो शब्द। तो और जो सोने के सिक्के होते हैं उनको दिनार कहा जाता है, है ना। जो सिल्वर सिक्के हैं वो ज़्यादा प्रोमिनेंस में रहते थे, उनको कहा जाता था रुपया, जिसको बाद में रूपी के नाम से जानते हैं हम। Had their sub divisions of halves, quarters, eights and sixteenth, ठीक है। रुपया जो है वो आधा रुपया, एक चौथाई यानी कि आठ आना, आ, क्या बोलते हैं, उसके अलावा आठ से छोटा क्या होगा, सोलह आने का रुपया होता है ना, ठीक है। तो आठ आना, चार आना, बारह आना, ये सब जो है वो क्या है आपके half, quarters, eighths and sixteenths जो है वो क्या थे हर एक के, सिल्वर के भी, रुपी के भी और दाम के भी, ध्यान रखना है आपको ये। The ratio between silver coins and various gold coins were fixed. Gold, silver और कॉपर के कॉइन्स की रेशो जो है वो फिक्स रखी जाती थी कि कितने गोल्ड कॉइन्स के बराबर का एक सिल्वर का सिक्का है और कितने सिल्वर सिक्के के बराबर का एक कॉपर का सिक्का है, ठीक है। To encourage trade and commerce in his empire, Sher Shah abolished many duties which were charged on goods and different points, ठीक है। ट्रेड को करने, ट्रेड को आ, क्या बोलते हैं, मजबूत करने के लिए ड्यूटीज हटा दी। अब ट्रेडर्स जो है वो जैसे आजकल होता है ना, फिफ्टी परसेंट ऑफ दे देंगे, टैक्स नहीं देंगे, जीरो परसेंट फाइनेंस पर निकलवा लो। तो ये क्यों होता है? ताकि बढ़े, ट्रेड बढ़े, ठीक है, परचेजिंग बढ़े। He laid down only two duties should be charged for transport and goods. Only दो ड्यूटीज दी जाएंगी। Reforms were made to promote growth of trade and commerce. In his entire empire, goods paid customs duty only at two places. क्या क्या? Goods produced in Bengal or imported from outside paid custom duty at the border of Bengal and Bihar at Sarki Gali, and goods coming from West and Central Asia paid duty on Indus. देखिएगा, दो जगह पर टैक्स देना पड़ता था, गुजरात उसके कंट्रोल में था नहीं, तो जो सिंध वाले रीजन से आ रहा है और जो बंगाल से रीजन, बंगाल वाले रीजन से जो या तो बंगाल में बन रहा है या तो बाहर से आ रहा है, तो बंगाल और बिहार वाले रीजन के बीच में एक बार ड्यूटी देनी पड़ती थी, और एक बार इंडस वाले रीजन से यानी कि फारस से अगर हिंदुस्तान में आ रहा है तो एक बार वहां पर ड्यूटी देनी पड़ती थी, क्योंकि यही दो इंपॉर्टेंट जो है वो ट्रेडिंग पॉइंट थे, ठीक। No one was allowed to levy customs at roads, कोई रोड पर कोई कस्टम नहीं था, फेरीज और टाउन तो बीच में कोई टोल कोई कुछ नहीं, केवल ये दो तरह के टोल, दो तरह की कस्टम ड्यूटी देनी पड़ती है। That means, that means India के, हिंदुस्तान के अंदर जो भी प्रोड्यूस कर रहा है और जो भी बेच रहा है उसको ड्यूटी नहीं देनी पड़ रही, ठीक है। The duty was paid a second time at the tune of sale. उसके अलावा केवल और केवल सेल के समय ड्यूटी देनी पड़ रही है। भारत में मतलब हिंदुस्तान में जितना भी शेरशाह के अंडर एम्पायर था, शेरशाह के एम्पायर के अंडर जितना भी रीजन था, एक बार तो अगर फारस से कोई सामान आ रहा है तो वहां पर ड्यूटी देनी पड़ेगी एक बार, या तो बंगाल मतलब बंगाल के रास्ते साउथ ईस्ट एशिया से कोई सामान आ रहा है वहां पर ड्यूटी देनी पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद जब आप बेच रहे हैं तो ड्यूटी देनी पड़ेगी। उसके अलावा अगर आप इंडिया के अंदर हैं, मान लीजिए आप लखनऊ में हैं, आप दिल्ली में सामान बेचने जा रहे हैं, तो बीच में और कोई ड्यूटी नहीं लगेगी, केवल जब आप सेल करेंगे उस समय टैक्स लगेगा। जिस भी आप मार्केट में बैठे हैं वहां पर आपको मार्केट का टैक्स तो देना ही पड़ेगा, ठीक है। जिस भी आप मंडी में बेचने जा रहे हैं तो आपको मंडी का टैक्स तो देना ही पड़ेगा ना, केवल वही था। अब आर्किटेक्चर की बात करें, शेरशाह के अंदर अंडर जो है वो क्या क्या डेवलप हुआ है, बाकी कल्चर वाले पार्ट में तो हम मेंशन करेंगे ही इसे, ठीक है। तो यहाँ पर एक बिल्कुल बेसिक सा देख लेते हैं। Sher Shah has left indelible impress as a builder.
Purana Qila in Delhi is said to have been built by uh, is said to have be, been built by him and is considered to be the most perfect of his buildings. पुराना किला आज तक मौजूद है। वैसे आजकल जो है वो पुराने किले की खास इज्जत होती नहीं है दिल्ली में, ठीक है, बहुत बुरा हाल है वहाँ पर, लेकिन पुराना किला जो है वो उसकी मोस्ट परफेक्ट बिल्डिंग्स में से एक माना जाता है, काफ़ी अच्छा बनाया गया था, ठीक है। It is good example of Indo Islamic architecture, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर। वैसे कल्चर वाले पार्ट में बताऊंगा क्या कैरेक्टर होता है इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर का। The best example of Sher Shah's architecture is his own mausoleum, यानी खुद का मकबरा जो ससाराम में उसने बनाकर तैयार करवा दिया था अपने जीते जी, ठीक है, कहाँ पर है? बिहार में, याद रखेंगे आप। अब बात करते हैं, फाइनल एस्टिमेट निकालते हैं शेरशाह का कि क्या क्या हाल है शेरशाह के, है ना, मतलब अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर है बुरा है, देखते हैं। Sher Shah is indeed a striking personality in the history of medieval India, obviously one of the greatest administrator हम कह ही देते हैं इसको। He applied his indefatigable, यानी कि ना थकने वाली industry to the service of the state and his reforms were well calculated to secure the interest of people. तो हम ये कह सकते हैं कि वो अपने स्टेट के भले से ज़्यादा वो जनता का भला सोचकर जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव फैसले ले रहा था। Next, in fact the real significance of his reign lies in the fact that he embodied in himself those very qualities which are needed for building the nation state in India, and he prepared the ground for glorious Akbar regime in more than more ways than one. ठीक है, तो बिल्कुल आप क्लियरली बोल सकते हैं कि अकबर पर शेरशाह के रिफॉर्म्स का असर था, बिल्कुल था, क्योंकि शेरशाह ने एक बार जो है वो चक्र चलाकर दे दिया अकबर को कि अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन इंडिया में चल सकता है, उसको फिर फर्दर अकबर ने निखारा। ठीक है, he is therefore been rightly called the forerunner of Akbar, कह सकते हैं आप, बिल्कुल सही, राइट। अनफॉर्चुनेटली शेरशाह के जाने के बाद इस्लाम शाह आया और वो हैंडल नहीं कर सका। उसने मतलब इस्लाम शाह ने चलाया आठ साल, लेकिन शेरशाह जैसा स्मार्ट नहीं था वो, और फिर इस्लाम शाह के बाद तो फिर डिसइंटीग्रेट ही हो गया पूरा। Unfortunately Sher Shah's empire collapsed within a decade after his death and the Mughal regime was restored by Humayun, who whom he had forced to flee from India, जो कि हम जानते ही हैं। This happened because the Afghans failed to preserve what Sher Shah left for him, क्योंकि अफगान्स आपस में लड़ पड़े फिर वही, ठीक है, कि मैं नहीं मानता तू मेरे से ऊपर है, मैं नहीं मानता तू मेरे से ऊपर है, ठीक है, तो मतलब सेंट्रलाइज्ड नहीं रहा, डिसेंट्रलाइज हो गया और आराम से हुमायूं ने हटा दिया सबको। देखते हैं फॉल ऑफ सूर डायनेस्टी कैसा हुआ। After the death of Sher Shah, his son Islam Shah came to the throne in 1545, ठीक है।
Though he did not inherit the qualities of his father, he yet he kept his heritage intact for eight years. Sher Shah ने इतना बढ़िया सिस्टम बना कर दिया था कि इस्लाम शाह चला लिया उसने। इस्लाम शाह केवल बैठा है, उसने केवल गाड़ी चलाने का काम किया, स्टार्ट करके शेर शाह ने दे ही दी थी, right. After his death in October 1553 the Sur dynasty began to disintegrate. Islam Shah के जाने के बाद माहौल बिगड़ गया। कैसे? The Afghan empire was partitioned and was ruled by three independent nobles, namely Ibrahim Khan Sur. तो इस्लाम शाह के जाने के बाद तीन हिस्से में बट गया पूरा एम्पायर। पहला दिल्ली में बैठे हैं कौन? इब्राहिम शाह इब्राहिम शाह इब्राहिम खान सूर। उसके अलावा आगरा में, दिल्ली और आगरा में बैठे हैं। उसके अलावा मोहम्मद आदिल शाह बैठे हैं ईस्ट में, एंड पंजाब में बैठे हैं Sikandar Shah. The various provinces of Malwa, Rajputana, Bengal, Bundelkhand जो है वो आज़ाद हो गए। राजपूतों ने अपने आप को आज़ाद कर दिया, यानी देख रहे हैं आप क्लियरली डिसेंट्रलाइज हो गया माहौल। This political chaos provided Humayun with the needed opportunity to stage a comeback in India. Humayun defeated Sikandar Sur, who succeeded Ibrahim Sur in the battle near Sirhind in 1555 and occupied Delhi and Agra. ये हम जानते ही हैं, ठीक है। सिकंदर सूर को हराया, ठीक है, इब्राहिम सूर के बाद आए थे, पंजाब के गवर्नर थे उस समय वो, और पंजाब को हराते ही उन्होंने तुरंत जो है वो दिल्ली आगरा कंट्रोल में किया, और फिर बाकी सब जो है वो सूर शासकों ने भी हाथ से खड़े कर दिए कि नहीं हो रहा हमसे एडमिनिस्ट्रेशन, उनसे नहीं चल रहा था basically. The second Afghan empire like the first one once again fell to the tribal concepts. क्यों हारे वो? क्योंकि जो अफगानी ट्राइबल कॉन्सेप्ट्स हैं कि अफगानी जो हैं वो सोवरेनिटी नहीं मानते किसी की, वहीं से ही डिसेंट्रलाइजेशन फैल गया। And political intrigues intrigues of the Afghan nobility. The the field was left to the Mughals and Akbar use very use every opportunity to retrieve the Mughal prestige and power. ठीक है, सो ये मैप आप देखिएगा, इसमें आपको देखने को मिलेगा। देखिए, limit of Babur's domain on eve of his over on eve of his overthrow, Delhi Sultanate 1525। ठीक है, किसकी ओवरथ्रो? ये वाला जो रीजन है आपको नजर आ रहा है, बाबर ने कंट्रोल किया। एक सेकंड एक second, limit of Babur's domain over on eve of his overthrow of Delhi Sultanate 1525। अच्छा, 1525 के आसपास, ठीक है, इतना रीजन जो है वो बाबर के कंट्रोल में था जब वो मतलब आ, क्या बोलते हैं फरगना वाले रीजन से निकला, तो काबुल वाला रीजन, लाहौर, पंजाब तक उसके कंट्रोल में था। तो उसके बाद देख रहे हैं इवेंचुअली दिल्ली कैप्चर किया इन्होंने। देखिए नेक्स्ट आएगा limit of additional areas added to Mughal empire up to Humayun's defeat by Sher Shah Sur. ठीक है, ये रीजन इतना देख रहे हैं आप, इतना रीजन मतलब बंगाल, नॉट बंगाल लेकिन बिहार तक का रीजन जो है वो शेरशाह के आने से पहले कंट्रोल किया। फिर शेरशाह ने कहाँ तक किया?
ये हमने, मैंने आपको पहले मैप में बताया, शेरशाह ने सिंध वाला एरिया, इतना एरिया अपने कंट्रोल में किया, ठीक है। फिर शेरशाह के जाने के बाद अकबर आया, तो अकबर ने फिर एक एक करके इसी के ही आगे अकबर ने बढ़ाना शुरू किया, गुजरात वाला रीजन कंट्रोल किया, और फिर फाइनली अहमदनगर, मतलब इतना रीजन जो है वो अकबर कंट्रोल करके गया, अकबर और फिर उसके सक्सेसर। फाइनली औरंगजेब जो है वो यहाँ लास्ट तक फैलाया उसने एम्पायर को, लेकिन ज़्यादा समय तक वो कंसोलिडेटेड नहीं रख सका। तो ये मैप बहुत अच्छा है, इस मैप को आप डाउनलोड ज़रूर कर लीजिएगा और डिटेल में पढ़िएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आज हमारा ये सेशन होता है ख़त्म, जिसमें आज हमने क्या पढ़ा, शेर शाह सूर के बारे में, शेर शाह सूर की पॉलिटिकल हिस्ट्री, उसके एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में, मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेशन में उसके प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन से लेकर सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन को समझा, मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन को समझा, रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन को समझा, इकोनॉमी को समझा, सोसाइटी, आर्ट एंड कल्चर की बात हम कल्चर वाले पार्ट में कर लेंगे, ठीक है। इस सेशन का पीडीएफ कहाँ से मिलेगा आपको, Chauhan underscore sir underscore history से। दस परसेंट डिस्काउंट पाने के लिए किसी भी कोर्स पर कोड यूज़ करेंगे आप मेरा same code Chauhan underscore sir underscore history. और Telegram Channel भी यही है, स्पेशल क्लासेस के लिंक आपको यहाँ से मिल जाएंगे, ठीक है। उसके अलावा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, आपका काम है ये, ठीक है, ज़रूर करें। और डीएम कर सकते हैं आप मुझे इंस्टा पर अपने डाउट्स जो भी आप पूछना चाहें तो, ठीक है। तो ख़त्म करता हूँ आज का मैं ये सेशन, मिलता हूँ आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Take care, have a nice day.